हेलो एवरीवन, आप सब लोगों का स्वागत है वापस से जीनोमिक के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, और मैं आपके सामने हाजिर हूँ वापस से एक नई क्लास के साथ। फटाफट सब लोग कनेक्ट हो जाएं। आज की क्लास हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं, जीनोमिक की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। जितने बच्चे क्वालिफाइड हुए हैं बहुत बहुत बधाइयों के हकदार हैं। ईश्वर की मेहर है उन लोगों के ऊपर, टीचर का आशीर्वाद है उन लोगों के ऊपर, पेरेंट्स की दुआ है उन लोगों के ऊपर। सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। जो सिलेक्ट हो गए हैं उन्हें बहुत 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 ज़्यादा मुबारक। जो नहीं हुए कोई बात नहीं, निराशा के एक कदम बाद वापस से केजीएमयू का एग्ज़ाम होने वाला है, वापस से NORCet आएगा, डीएसएस भी आएंगी, वैकेंसी आती रहती हैं। जो क्वालिफाइड हुए हैं उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएं, जो नहीं क्वालिफाइड हुए हैं उनके साथ बहुत बहुत साथ तक हमेशा अंत तक लड़ते रहने की प्रॉमिस है कि जब तक उनका सिलेक्शन नहीं होगा हम उनके साथ हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। जीनोमिक उनके साथ है, उनका भाई उनके साथ है, तो निराशा वाली कोई बात नहीं होनी चाहिए, मन को छोटा नहीं करना है। और हाँ, जिनका सिलेक्शन हो गया है, जो क्वालिफाइड है, उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएं। महादेव भक्त, जय श्री राम बच्चे, जय श्री राम। सर खुशी के मौके पे प्राइवेट वीडियो ओपन कर दीजिए प्लीज़। खुशी का मौका है मैं जानता हूँ, तो प्राइवेट वीडियो में ओपन नहीं करता, आपको पता है, वैसे मैंने बता दिया था, पर सुन लीजिए मेरी बात, आप रेगुलर पढ़ लीजिए। मैं जो कह रहा हूँ ना, जो जो प्री क्वालिफाइड हुए हैं ना, उनके लिए रामबाण क्लास है, उनके लिए रामबाण क्लास है, और जिनका अगला मेन आने वाला है उनके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपको अच्छे से पता है आपका सिलेक्शन हुआ है, आपकी इतनी अच्छी परसेंट बनी है, तो इसमें कंट्रीब्यूशन आपकी मेहनत का भी है, टीचर की मेहनत का भी उतना ही होता है। बट हम ये मानते हैं कि आपकी मेहनत सर्वोपरि है, आपने अच्छी मेहनत की, आपने टाइम दिया, इसलिए आप सिलेक्ट हुए हो। और जो नहीं हुए वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है। सफलता असफलता के बाद अगर वापस से प्रयास किया जाए तो असफलता को सफलता में परिवर्तित करना बहुत आसान है। सर मेरे 95 परसेंटल बने, बहुत अच्छे बच्चे, 95, गॉड ब्लेस you Avani पंडित, अच्छी बात है बेटा, पढ़ते रहिए, सब अच्छा है, मेरा हो गया, बहुत अच्छी बात है। जिनका हो गया गुड इवनिंग बच्चे। प्रिया सर, सर नहीं हुआ, कोई बात नहीं बेटा। राज चौहान हो गया, रवीना का नहीं हुआ, अनु का हो गया, प्रियंका हो गया, धीरज का, धीरज का, प्रियंका का हो गया, सुशील का हो गया, राजेंद्र का पता नहीं परसेंट बेटा। सभी क्रांतिकारी नर्स क्रांति क्वालिफाई होने पर बहुत बहुत मुबारकबाद, बहुत अच्छी बात है बच्चे। दीपू अब तो रेगुलर क्लास ले लेना बेटा, मैं रेगुलर ले कितना ले पाऊंगा, जितना पॉसिबल उतना ही ले पाऊंगा ना। तुम खुद पे तो मेहनत, खुद की मेहनत पे तो जोर डालो कि तुम कितनी मेहनत कर पाओगे, खुद की मेहनत पे जोर डालो, वो समस्या है। मुझे पता है आज आप गम में हो, आज कईयों के मातम शुरू हो जाएंगे, कई बहुत दुखी हो जाएंगे, पर इसके आगे अगर आप आज का दिन भी ख़राब कर रहे हो इस बात में कि आपका प्री क्वालिफाई नहीं हुआ या जो भी है, तो आप वापस से अगले रिजल्ट को ख़राब कर रहे हो। एक भी दिन आपको ख़राब नहीं करना है, ये बात ध्यान में रखिएगा। बहुत अच्छी बात है बच्चे, 99.66 बहुत अच्छी बेटा परसेंटाइल, शानदार है, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात। आपका भी हो गया महादेवी कृपा से, बहुत अच्छी बात बेटा। 86 है, 99.28 है, बहुत अच्छी है बेटा मनीषा। परसेंटाइल का मतलब क्या होता है? परसेंटाइल का मतलब रैंक होता है, परसेंटाइल का मतलब रैंक होता है बच्चे, याद रखिएगा, ठीक है। किसी का नहीं हुआ कोई बात नहीं बच्चे, ई डब्ल्यू एस वालों को थोड़ा ज़्यादा फ़ायदा मिल गया, बाकी सबको उतना फ़ायदा नहीं मिला, पर कोई बात नहीं। Thanks a lot. दीपिका दीपशिखा चौरसिया हो गया बच्चे तेरा, गॉड ब्लेस you. Monika का भी हो गया, विकास का हो गया, पूजा का हो गया, सूर्यांश का हो गया, पूजा राय का हो गया, सगुप्ता, सगुप्ता खान का हो गया, बहुत अच्छी है। बीना बैरवा का हो गया, सवाई खत्री का हो गया, विपिन का 5 गुना पास किए, बिल्कुल 5 गुना ही लिए उन्होंने। पेपर थोड़ा इजी आ गया था, पर इतना भी इजी नहीं था, पर अच्छा रहा। 98, 99, 89, बहुत अच्छी परसेंटाइल है बच्चे। हाँ, घनश्याम हंसी वाली क्वालिफाइड हो गया बच्चे, बहुत बहुत मुबारक हो तुझे। मैं सबके कमेंट नहीं पढ़ पा रहा, पर मैं कोशिश कर रहा हूँ मैं सबके कमेंट पढ़ पाऊँ। इतने ज़्यादा बच्चे क्वालिफाइड हुए हो, ये जानकर बड़ी खुशी होती है। और देखो, टीचर की खुशी बच्चों की सफलता में ही है, पर टीचर एक अच्छा वो भी है जो असफल व्यक्तियों के हाथ नहीं छोड़ता। तो मैं आपसे प्रॉमिस कर रहा हूँ, जो असफल हुए हैं उनके लिए प्रयास जारी रहेगा। आप बस मेहनत करते रहिएगा, आप फ़र्क नहीं पड़ता आप जीनोमिक के हो या कहीं और के हो। मैं इस बात को कभी माइंड नहीं किया, और ये कोई मार्केटिंग का तरीका नहीं है, क्योंकि मार्केटिंग का मेरे मुँह से एम भी नहीं निकलता है। बस इतना जानता हूँ कि जितनी कोशिश होगी, संभावनाएं होंगी, आपके साथ किया जाएगा, अच्छा किया जाएगा। ठीक है बच्चे, एकता का हो गया, बहुत अच्छी बात है बच्चे। पंडित जी का हो गया, राकेश गुजरिया का हो गया, बहुत अच्छी बात बेटा राकेश गुजरिया। देखो जो जो जितना परेशान था ना, उतनी उसने जिस शिद्दत से मेहनत की थी, सबका सिलेक्शन हो गया, ये बहुत बड़ी बात है। 98, 97 परसेंटाइल है, 93 परसेंटाइल है बच्चे, बहुत बहुत 98 एबीसी में बहुत आर्यन वैष्णव, गॉड ब्लेस यू बच्चे, बहुत अच्छी बात। विकास चौधरी ओबीसी में कितना परसेंटाइल पार कर लिया है सर? बेटा जो रैंक नीचे दे रखी है ना, वही सब क्वालिफाइड, जो जिनके नाम आए वो सारे क्वालिफाइड हैं, ठीक है बच्चे, उन्होंने लिस्ट ही क्वालिफाइड की डाली है। लक्ष्मी 92 परसेंटाइल, गॉड आपकी वजह से बेटा, तो आपकी मेहनत है, मैं सिर्फ पढ़ाता हूँ, मेरा काम सिर्फ इतना है कि मैं आपको सही गाइडेंस दे सकूँ। 7 क्वालिफाई हो गए, बहुत अच्छे बच्चे। 84 बनाए qualified, 95 qualified, 92 qualified, 99 qualified, 96 qualified, 90 qualified, बहुत अच्छे बच्चे।
92 वापस से 79 क्वालिफाइड, अरे बहुत अच्छी, 90 क्वालिफाइड, बहुत अच्छी बात बच्चे, मेरा कोई बात नहीं बेटा, 95 शानदार, 96 मैं सबके देखो 99.57 तक है परसेंटाइल, बहुत अच्छी बात है, कोई 100 परसेंटाइल वाले भी होगा फिर तो, चलो कोई बात नहीं भैया, ट्राई our best, आपने बहुत अच्छी मेहनत की है। अब आगे चलें बेटा, पढ़ाएं आपको सर, जो क्वालिफाइड हुए हैं वो सारे मेन, मेन का एग्जाम लिखेंगे, तो सारे बच्चों को मेन का एग्जाम लिखना है, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। हमें आपका आशीर्वाद बना रहेगा बेटा, हमेशा आशीर्वाद हमेशा टीचर का बच्चों के साथ ही होता है। पर आज शायद आप कई बच्चे गम में हैं और कई बच्चे उतनी अपनी सफलता को भुना नहीं पा रहे, पर कोई बात नहीं बच्चे, we are try our best. चलो निराशा नहीं होते बिल्कुल भी, मैं समझ सकता हूँ आपकी व्यथा को। आज जो, जो सिलेक्ट हुए हैं वो खुशी में हैं, उनका, उनका खुशी में पढ़ने का मन नहीं करेगा, जो असफल हुए हैं उनका दुख में पढ़ने का मन नहीं करेगा, कोई बात नहीं। पर अभी आधी मंजिल पार हुई है, अभी आधा रास्ता तय हुआ है, आधा रास्ता बाकी है, और जो आधा रास्ता बाकी है बच्चे उसका ध्यान रखिएगा, वो आपको ज़रूर ध्यान में रखना कि कोई भी चीज़ ऐसी मत छोड़ना कि सिलेक्शन रुक जाए और पछताने को मौका मिले। 20,000 में से साढ़े पाँच, लगभग साढ़े चार हज़ार लोग लेने हैं, और ईश्वर ने चाहा तो बहुत बढ़िया तरीके से हो जाएगा, ठीक है बच्चे। चलो सुमन सर आपने बहुत मोटिवेट किया बेटा। मुकेश छिपा भाई को प्रणाम। मुकेश छिपा हो गया तू क्वालिफाइड, परेशान तो नहीं है तू अब? मेन में भी निकाल लेगा, ठीक है, चलो परेशान मत हो। Sir I need your blessing बेटा, ऑलवेज मेरी ब्लेसिंग हमेशा मेरे बच्चों के साथ रहती है। आधी खुशी नसीब पता नहीं कब पूरी होगी बेटा, पूरी भी हो जाएगी, पूरी भी होनी है, दुखी किस बात का होना है, सब पूरा होना है। अब मैं पढ़ना शुरू कर देते हैं जिससे कि आपका समय खराब ना हो, क्योंकि एक एक घंटा बहुत कीमती है आपके लिए। तो बेटा जिन जिन को, जिन जिन को भाई को प्रणाम बेटा, सबसे पहले घबराना नहीं है अपने को। जिन जिन को सफलता मिल चुकी है वो वापस से जी तोड़ मेहनत में लग जाइए। याद रखना जो लोग सफल हुए हैं उनका असल में उनके जो रियल एग्ज़ाम है, जो रियल टेस्ट है, वो 7 अक्टूबर को होगा बच्चे। उनका जो रियल टेस्ट है वो 7 अक्टूबर का होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। 7 अक्टूबर की आपकी जो मेहनत है वो इतनी शानदार होनी चाहिए कि अब आपको 20,000 में से 20,000 में से 4,500 में घुसना है, तो मैं नहीं मानता कि बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये लगभग वन इज टू फोर का रेशो आ रहा है, इतना तो तुम कर ही सकते हो कि 4 लोगों को पीछे धकेल कर अपना क्वालिफाइड रैंक ला सकते हो। तो बच्चे याद रखिएगा, बिल्कुल निराश नहीं होना, पर मेहनत में कमी नहीं होनी चाहिए। ये मत समझ लेना कि मेन का एग्जाम है अब तो प्री करके आधी दुनिया पाली। हर मिनट, हर घंटा, हर सेकंड इंपॉर्टेंट है, तो आपको बहुत अच्छे ध्यान रखना है। सर आप बहुत अच्छे पढ़ाते हो, गॉड ब्लेस यू बच्चे। बस कोशिश है बच्चे, टीचर का काम होता है पढ़ाना और चीज़ें लगती रहती हैं, ठीक है बच्चे। चलो Swati Phogat, Swati Phogat, good evening Gurudev, good evening बेटा, सबको मेरी तरफ से उत्तम। सर प्लीज़ वॉल्यूम, बेटा वॉल्यूम तो मैंने बहुत तेज़ कर रखा है, अब वॉल्यूम तो इससे ज़्यादा तेज़ मैं क्या करूँगा। आवाज़ आ रहा है मेरा सबको? धीरज विनी दीदी का होगा, हो गया, बहुत अच्छे, सबका हो गया, धीरज का हो गया, विनीता का, विनीता दिखाई नहीं दी बच्चे, बहुत अच्छी बात है।
अरे ठीक है बच्चे, चलो, आपके बिना कुछ भी नहीं होता सर, गॉड ब्लेस यू बच्चे, सब हो जाएगा, अच्छे से पढ़िए। आज पढ़ेगा भाई से वो मेंस वैसे ही पा रहे हैं। चंपालाल गॉड ब्लेस यू बच्चे। सर आप जैसे बोलेंगे हम वैसे ही पढ़ेंगे। बेटा बस मेहनत कर दो, मैं तो इतना जानता हूँ कि मेहनत करोगे तो सब चीज़ें हो जाएंगी, हर चीज़ पॉसिबल है आपकी मेहनत की वजह से। ठीक है बच्चे, चलो पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें। कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, याद रखिएगा, चीज़ों को समझने की कोशिश करिएगा, जो जो मैं बता रहा हूँ हर चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। अरे चॉइस नहीं भरवा रहे, काहे की चॉइस, अभी मेन एग्जाम बाकी है, तू पहले चॉइस भर दे। Ashok Kumawat God bless you बच्चे। पंकज कुमार बहुत अच्छी बात बेटा, पंकज कुमार का क्वालिफाइड ओबीसी से अच्छी बात है बच्चे। फटाफट सर मेन भी क्वालिफाई होगा, बिल्कुल होगा, फटाफट क्वेश्चन को आंसर करें सारे बच्चे। Each and every child give the right answer and try to give the right answer. हर समय को खराब नहीं करना है, जो क्वालिफाइड हुए हैं बहुत खुश मत होइए और जो नहीं हुए बहुत दुखी मत होइए। मेहनत सबके आगे, सबसे आगे आपकी मेहनत है और आपका रिजल्ट बताएगा। ठीक है बच्चे, चलो गॉड ब्लेस यू बच्चे, चलो पढ़ते रहो। एट ईयर ओल्ड चाइल्ड, आठ साल का बच्चा है, diagnosed with the haemophilia, which of the following diagnostic blood studies characterised by abnormal in this disorder. ये कह रहा है हीमोफिलिया के अंदर कौन सा चीजें एबनॉर्मल डिसऑर्डर होती हैं, वो बता दीजिए कि कौन सी चीजें एबनॉर्मल होती है हीमोफिलिया के अंदर। सबसे आपको पता है हीमोफिलिया जो होता है वो एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर होता है। बेटा क्या होता है, एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर होता है, याद रखिएगा। तो एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर का मतलब क्या है कि याद रखिएगा इसमें मेल जो होते हैं वो पेशेंट होते हैं, मेल जो होते हैं वो पेशेंट होते हैं और जो फीमेल होती है वो कैरियर होती है। और कैरियर क्या होते हैं, कैरियर वो होते हैं जो डिजीज को कैरी करते हैं पर उनके अंदर क्लिनिकल फीचर दिखाई नहीं देते हैं। समझ आए बच्चे? तो याद रखना फीमेल क्या होती है कैरियर और मेल क्या होते हैं पेशेंट। एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर है इसका, क्या है बच्चे, एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर। क्लियर। अब आपने कहा सर हीमोफिलिया क्या है, हीमोफिलिया के बारे में मैंने आपको पहले भी कहा था, कल भी मेरी क्लास में तब मैंने बोला था कि haemophilia is not a bleeding disorder. Haemophilia एक ब्लीडिंग डिसऑर्डर नहीं होता, ये बात ध्यान में रखिएगा। तो हीमोफिलिया एक ब्लीडिंग डिसऑर्डर नहीं होता, ये कैसा डिसऑर्डर होता है, क्लॉटिंग डिसऑर्डर होता है। कैसा होता है, क्लॉटिंग डिसऑर्डर होता है। तो ब्लीडिंग का कोई समस्या इसके अंदर है ही नहीं, यानी इसके अंदर क्लॉटिंग फैक्टर की डेफिशिएंसी होती है, इसलिए होता है। तो क्लॉटिंग फैक्टर की डेफिशिएंसी से क्लॉटिंग डिसऑर्डर होंगे ना, क्लॉटिंग फैक्टर डेफिशिएंसी पाई जाती है।
तो क्लॉटिंग फैक्टर की जो डेफिशिएंसी है वो पाई जाती है किसके अंदर, हीमोफिलिया के अंदर। तो इसे क्लॉटिंग डिसऑर्डर कहते हैं, हीमो यानी ब्लीडिंग डिसऑर्डर नहीं कहते। क्लियर बच्चे? अब हम बात करते हैं कि इसके अंदर हमें क्या क्या चाहिए। तो ये तो कंफर्म हो गया कि ब्लीडिंग टाइम पर तो इसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ब्लीडिंग टाइम नॉर्मल होता है, क्योंकि ब्लीडिंग टाइम जो है वो प्लेटलेट का फंक्शन है, और मुझे जहां तक पता है हीमोफिलिया में प्लेटलेट कम नहीं होती, प्लेटलेट की संख्या पे फर्क नहीं पड़ता, तो प्लेटलेट उतनी होती है, तो ब्लीडिंग टाइम पर फर्क नहीं पड़ेगा। हीमोफिलिया के अंदर उतना ही रहेगा ब्लीडिंग टाइम जितना नॉर्मल होता है, तो ब्लीडिंग टाइम में चेंजेस नहीं आते। तो पहला ऑप्शन डी तो हो गया गलत। हाँ या ना बच्चे? बहुत अच्छे बच्चे, Anshu Kumar, God bless you बच्चे, ठीक है। Then complete blood cell count, complete मैंने आपसे कहा प्लेटलेट पे फर्क पड़ता नहीं, आरबीसी पे फर्क पड़ता नहीं, डब्ल्यूबीसी पे फर्क पड़ता नहीं, तो मैं प्लेटलेट काउंट करके कुछ भी पता नहीं लगा सकता हीमोफिलिया के बारे में। अब आप बात कर दो के बारे में, प्लेटलेट काउंट मैंने अभी आपको बताया था प्लेटलेट काउंट कैसी होगी इसके अंदर, प्लेटलेट काउंट कैसी होती है, आंसर है प्लेटलेट काउंट नॉर्मल होती है, इसलिए आप कितना भी चेक करो वो एबनॉर्मल फाइंडिंग नहीं दिखाई देगी। और ये पूछ रहा है कि एबनॉर्मल कौन सी थी, तो आंसर बच्चे एबनॉर्मल है पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम। अब आपने कहा कि पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम क्या होता है बच्चे, पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम 30 से लेके 40 सेकंड के आसपास होता है, ये बात ध्यान में रखिएगा। और पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम क्या होता है, इसके अंदर आप जो आप याद रखिएगा बच्चे कि जो फिब्रिनोजन है, क्या होता है, फिब्रिनोजन है, फिब्रिनोजन वो कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, फिब्रिन के अंदर। तो फिब्रिनोजन कन्वर्ट इनटू फिब्रिन, और कौन से पाथवे के अंदर, एक्सट्रिंसिक पाथवे के अंदर। एक्सट्रिंसिक पाथवे के अंदर जितना समय लगता है फिब्रिनोजन के मॉलिक्यूल को फिब्रिन में कन्वर्ट होने में, उसे कहते हैं पीटीटी। यानी कि अब मुझे बताओ एक्सट्रिंसिक पाथवे के अंदर, एक्सट्रिंसिक पाथवे के अंदर, सॉरी कौन से पाथवे के अंदर, इंट्रिंसिक पाथवे के अंदर, किसके अंदर बच्चे, इंट्रिंसिक पाथवे के अंदर। अब इंट्रिंसिक पाथवे क्या को मेजर करता है कौन, पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम। अब इंट्रिंसिक है, इसका मतलब यह है कि अगर इंट्रिंसिक है तो इसके अंदर कौन कौन से क्लॉटिंग फैक्टर काम आते हैं, इसके अंदर आठवां भी काम आता है, इसके अंदर नवां भी काम आता है, इसके अंदर ग्यारहवां भी काम आता है, इसके अंदर बारहवां भी काम आते हैं। ये सारे क्लॉटिंग फैक्टर यूज होते हैं इंट्रिंसिक पाथवे के अंदर। किसके अंदर पाथवे काम है, इंट्रिंसिक पाथवे में सारे काम आते हैं। कौन कौन से बच्चे, आंसर है आठवां है, नवां है, ग्यारहवां है, बारहवां है। अगर इनकी कमी होगी तो बच्चे फिब्रिनोजन से फिब्रिन क्या बनेगा, लेट बनेगा, और जब फिब्रिनोजन से फिब्रिन लेट बनेगा तो पीटीटी का टाइम बढ़ेगा। तो बच्चे ये जो चीजें हैं वो एबनॉर्मल पाई जाएंगी किसके अंदर, हीमोफिलिया के अंदर क्या पाई जाएंगी, एबनॉर्मल पाई जाएंगी।
Damodar Saini C H O, भाई आपकी वजह से क्वालिफाई हो गया, गॉड ब्लेस यू बच्चे, पढ़ते रहिएगा, ईश्वर सब बढ़िया करेगा आप लोगों के साथ। क्लियर बच्चे? तो याद रखिएगा, तो कौन सा आंसर जाएगा? आंसर जाएगा पार्शियल थ्रोम्बोप्लास्टिन टाइम प्रोलॉन्ग हो जाएगा, बढ़ जाएगा जब किसी बच्चे को क्या होगा? हीमोफिलिया। क्या होगा? हीमोफिलिया। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। निराशा से बाहर आइए, कोई बात नहीं है, दिल पे लेने वाली कोई बात नहीं, सबके साथ ईश्वर अच्छा करता है, आपके साथ भी अच्छा करेगा। बिल्कुल भाई, आपके आशीर्वाद से रहे तो मेरी क्लियर हो जाएगा। मेन तो भी क्लियर करवा देंगे, भगवान ने चाहा तो मेन भी क्लियर है। बस आप पढ़ते रहिए, जैसे पढ़ा रहा हूँ ना वैसे पढ़ता रहिए, सब क्लियर करवा देंगे, आप टेंशन मत लो। बहुत अच्छे बच्चे, बकोलिया कानू के बहुत शानदार है, गुड्डू की बहुत शानदार है बच्चे, Krishna Yadav God bless you बच्चे, Manisha Patidar God bless you, Deepshikha God bless you बच्चे, gold mine Anju God bless you बच्चे, अर्पिता मीना रियली आपके मोटिवेशन कंटिन्यू क्लास लेने से मेरे सिलेक्शन हो गया, गॉड ब्लेस यू बच्चे, बस पढ़ते रहिए। सुमन का हो गया, सार्क रजीवी का भी हो गया, बहुत अच्छे, आसी खान का हो गया, नीरज का भी हो गया बच्चे, ओके, विनीता राजपूत क्वालिफाई हो गया, गॉड ब्लेस यू बच्चे। विनीता चल तेरा हो गया, अच्छा है, तो बहुत परेशान है। धीरज का भी हो गया, अच्छी बात है, तुम दोनों का हो गया, मतलब सही जगह आने पे सही है, क्यों ना विनीता, सही जगह पे आने पे सही रिजल्ट आ जाता है ना, बिल्कुल सही जगह आती हो तो सही रिजल्ट आ जाता है। ठीक है बच्चे, पहले गलत जगह थे, अब सही जगह हो। बहुत अच्छे। Screening test for sickle cell anaemia, फटाफट न्यू बॉर्न में बताइए कि कौन सा स्क्रीनिंग टेस्ट होता है बच्चे, फटाफट आंसर दीजिए सारे बच्चे। सबसे पहले अपने को घबराना नहीं है, ये बात ध्यान में रखनी है। क्वेश्चन कितना भी मुश्किल हो, मैं बैठा हूं, आंसर मिल जाएगा, आप बस इस बात का ख्याल रखिएगा कि बिल्कुल कूल रहना है। आपके और महादेवी कृपा से सिलेक्शन हो गया, बहुत बहुत अच्छी बात है बेटा, जीते रहो। अंजलि क्वालिफाइड बेटा, मैं तो मैं क्वालिफाइड के नाम तक नहीं ले पा रहा हूँ, इतना ज़्यादा लोग क्वालिफाइड हैं, पर अच्छी बात है, मुझे बड़ी खुशी मिल रही है। अच्छा है कि तो रचना, रचना हाँ थैंक यू सर, क्वालिफाइड हो गई, बहुत अच्छी बात बच्चे। रचना, रचना भी सही जगह पे क्वालिफाई हुई है, पहले ही गलत जगह थी तो नहीं हो पा रही थी, कोई बात नहीं बेटा, बहुत अच्छी बात है। माइना गौर योगेंद्र का भी हो गया, प्रद्युमन सिंह का भी हो गया। प्रद्युमन सिंह क्या कह रहे हैं सर, डिसलाइक <laughs> कहाँ गए? <laughs> कोई बात नहीं बच्चे, डिसलाइक वाले कोई बात, डिसलाइक करते रहो, लाइक करते रहो, फर्क नहीं पड़ता, मस्त रहो, मैं वैसा ही रहने वाला हूँ जैसे हूँ सर। ठीक है बच्चे, तो फटाफट आपने कहा सबसे पहले आंसर क्या दिया बच्चे, हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस, बहुत सही आंसर दिया बेटा, क्योंकि मैं बता दूं अपने को घबराना नहीं है, आंसर गलत है।
आपने कहा इतना है जी, मैं यही तो कह रहा हूँ, मेन की तैयारी मेन के जैसे करो ना, मेन की तैयारी भाई के हिसाब से करो, और भाई के हिसाब से करोगे ना तो ईश्वर ने चाहा तो मेन भी क्लियर हो जाएगा। लेवल आपको पता ही है NORCET का भाई का लेवल अब ईश्वरी कृपा से साथ साथ चल रहा है, और इस बात का एहसास आपको प्री में भी हो गया और मेन में भी करवा देंगे। टच बोर्ड सब कुछ ठीक रहा, ऊपर वाले की मेहर रही तो। तो याद रखिएगा पहला आंसर गलत है। आपने कहा सर क्यों गलत है, मैंने कहा तुम क्वेश्चन पढ़ते पूरे ढंग से काहे नहीं हो बे। एक बात बताओ, इतनी काहे बात की जल्दी है, ये बताओ स्क्रीन टेस्ट पूछा था और तुमने कंफर्मेटरी डायग्नोसिस टिका दिया, कंफर्मेटरी पूछे हैं क्या हम लोग तुमसे, तुम लोग आंसर देके कूद क्यों जाते हो भाई, ये बताओ। मैंने तुमसे कहीं कंफर्मेटरी पूछा क्या? नहीं पूछा ना कंफर्मेटरी, तो फिर आप इसे कंफर्मेटरी काहे टिका रहे? तो मेरा आंसर क्या है? मेरा आंसर है स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए। अच्छा अच्छा, थोड़ा सा जल्दी पढ़ लिए सर। नहीं जल्दी पढ़ोगे तो एग्जाम में फिर कैसे करोगे फिर आप लोग? बिल्कुल समझो आप, कंफर्म है, कंफर्मेटरी नहीं पूछा है भाई, स्क्रीनिंग पूछा है। बहुत अच्छी बात। आप बोलो फटाक से किस पे आ गए, सी पे आ गए कि सर ऐसा है, ए नहीं है तो सी तो टिक कर दो, सी भी बता देते हैं, ए नहीं है तो सी टिक कर दो, ये काम सही कह रहे हो कि सी टिक कर दो। कौन सा बचे? हील प्रिक गुथरी टेस्ट, ये किसके लिए करते हैं? That is for the phenylketonuria. किसके लिए करते हैं बच्चे? फिनाइल कीटोन यूरिया। तो बेटा क्या मैं तुमसे फिनाइल कीटोन यूरिया का पूछ रहा हूं? नहीं पूछ रहा, तो सी वाले भी घबराए नहीं, आंसर गलत हो गया, और ऐसे ही आंसर गलत होंगे तो आगे जाके और अच्छे सही करोगे, आगे से अच्छे कर दोगे ना। सर पहली बार क्वालिफाई हुआ हूं। बेटा कोई बात नहीं, पहली बार जीनोमिक पे आया ना तो पढ़ने के लिए, यही तो फायदा है जीनोमिक पे, ठीक है बच्चे। चलो तो ये तो करना सर, अब ये क्या है? अच्छा टेंडेमन मास स्पायरोमेट्री, ये वाला किसके लिए करते हैं बताइए जरा, किसके लिए करते हैं बच्चे ये? That is for the inherited metabolic disorder. ये किसके लिए करते हैं? Inherited, inherited metabolic, inherited metabolic disorder के लिए करते हैं। और जहां तक मैंने आपको तीन चार तो बता ही दिए, ये भी आंसर नहीं है, तो अब तो मैं तुम्हें सिंपल बता ही दूं ना आंसर क्या है। आंसर आपको दिख रहा है ना, आंसर बचा हुआ कौन सा है? एक आंसर बचा है एच पी एल सी। क्या बचा है बच्चे? एच पी एल सी। प्यार से बोलो, हाई परफॉर्मेंस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी। अरे हाँ ना बच्चे, इसमें क्या करते हैं, इसके अंदर हम चेक तो हीमोग्लोबिन ही करते हैं। मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा आप। हीमोग्लोबिन की हीमोग्लोबिन की दो चीज चेक करनी है आपको, हीमोग्लोबिन की दो चेक करनी है, एक चेक करनी है क्वांटिटी, क्या चेक करनी है? क्वांटिटी, और एक चेक करनी है क्वालिटी। तो हीमोग्लोबिन की क्वांटिटी और क्वालिटी, क्वांटिटी चेक करता है एच पी एल सी। क्वांटिटी कौन चेक करेगा बच्चे? H P L C quantity check करेगा। और क्वालिटी कौन चेक करेगा? Answer haemoglobin इलेक्ट्रोफोरेसिस। कौन चेक करेगा? हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस चेक करेगा क्वालिटी। तो एक तो हो गई क्वांटिटी और एक हो गई क्वालिटी। तो बताओ कौन सा टेस्ट कंफर्मेटरी होता है, क्वांटिटी चेक करना या क्वालिटी चेक करना? जोर से बोलो, जय माता दी।
तो एक बात बताओ, कौन सा ज्यादा ज्यादा कंफर्मेटरी माना जाएगा? क्वांटिटी को चेक करना स्क्रीनिंग हो गया और क्वालिटी को चेक करना कंफर्मेटरी हो गया। तो आपको एक नई चीज पता चली और नई चीज हम बताने के लिए तो यहाँ बैठे हैं। तो कंफर्मेटरी बच्चे याद रखिएगा। अभी तो मैं तुम लोगों के कमेंट ये पढ़ पा रहा हूँ, मेरा हो गया, मेरा हो गया, मेरा हो गया, मेरा राइट हो गया, मेरा हो गया। बच्चे अच्छी बात है बेटा, कोई बात नहीं, जिनका हो गया बहुत बहुत मुबारक सबको, माता पिताओं को मेरी तरफ से शुभकामनाएं हैं। अब क्लास पे ध्यान दे लो, आप समझो को जो मैं क्वेश्चन पढ़ा रहा हूँ क्वेश्चनों को लिख लीजिए कॉपी के अंदर, वक्त का पता नहीं कल रहे कि ना रहे, तो कॉपी पेन लेके बैठ जाइए बच्चे, ठीक है बच्चे, ठीक है बच्चे। तो आगे अपने कहा तो एक हो गया क्वालिटी, क्वालिटी में कौन होता है? कंफर्मेटरी, हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रो और हीमोग्लोबिन इलेक्ट्रोफोरेसिस दोनों के लिए कंफर्मेटरी है। सिकल सेल एनीमिया की बात करूं या मैं थैलेसीमिया की बात करूं, दोनों के लिए कंफर्मेटरी होता है बच्चे। कौन आंसर है? Which one is the haemoglobin electrophoresis, दोनों के लिए कंफर्मेटरी होता है, चाहे वो थैलेसीमिया हो चाहे वो सिकल सेल एनीमिया हो। क्या मेरी इतनी सी बात क्लियर हुई बच्चे? बहुत अच्छी बात। नौसैन खान, I am qualified, बहुत अच्छी बात है बच्चे। सर चॉकलेट ले खा के गया था, घबराया नहीं था, 92% बनाए, बहुत अच्छे दिनेश देवरा, अच्छी बात है बेटा, God bless you. Vinita Rajput sir आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमेशा ऐसे ही साथ रहना ऑलवेज बेटा, जब तक एम्स में पहुंचोगे नहीं तब तक भाई साथ छोड़ेगा नहीं। एम्स में सेलेक्ट हो जाओ उसके बाद भाई का साथ छोड़ देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम अपने घर भाई अपने घर, पर जब तक सिलेक्शन नहीं होगा भाई लास्ट तक साथ रहेगा, ये वादा है। तो सिलेक्शन करवा के रहेंगे, चाहे कितनी बात बुरी हो अच्छी हो कैसी भी हो, ठीक है बच्चे, तो डरना नहीं है बिल्कुल। <laughs> लीलिमा सिंह सर पहली बार क्वालिफाइड का वाला रिजल्ट देखा है तो कंट्रोल नहीं हो रहा है। <laughs> कोई बात नहीं बच्चे, गॉड ब्लेस यू, बहुत अच्छी बात है। निरमा मेघवाल, अच्छी बात बेटा, गॉड ब्लेस यू, बहुत अच्छी बात। तो आंसर बेटा क्या चला गया? आंसर गया है बी। समझ आया? कुछ नया पढ़ा है तो याद रखिएगा, ठीक है। सर टाइम पे लाइव लाइव आ गए गुरु, मेरी किस्मत ही ऐसी है, मैं टाइम पे ही रहता हूँ। ये क्लास तो सुबह की डिसाइडेड है। मैंने मैंने एक एक वीडियो बनाया था NORCET फाइव प्री की चर्चा और मेंस की मंशा, उसमें मैंने कहा था, जिसके पास वो रिकॉर्ड वीडियो हो, मैंने कहा था एक वीक में रिजल्ट आ जाएगा, मैंने बोला था वन वीक के अंदर रिजल्ट आ जाएगा, और ये बात तब भी मैं यहाँ था, और आज रिजल्ट की क्लास पहले से पड़ी हुई थी, पर मेरे लाइव आते आते रिजल्ट आ गया और आधे बच्चे गम में चले गए और आधे बच्चे खुशी मनाने। अब रह कौन से गए? जो सिंसियर हैं, जिन्हें मेन क्लियर करना है। कोई बात नहीं, ठीक है बच्चे। आपकी बोली वो बात सच हो गई, एग्जाम के आपने बोला था जिसके बच्चे ग्लास क्लास देख रहे हैं क्वालिफाई होंगे, बारह सौ तब देख रहे थे तो बारह बारह सौ क्वालिफाई हो गए, बहुत अच्छी बात बेटा।
मैं सही कहता हूँ, मान गए गुरु, गॉड ब्लेस यू बच्चे। बेटा जिसने पूरी क्लास देखी है ना मेरी, जिसने सारी क्लास देखी है रात को बारह, उसको उसका फल मिला है, ये हंड्रेड परसेंट है। चाहे मैराथन किसी की भी हो, कम्युनिटी की हो, ओबीजी की हो, पीडिया की हो, साइकेट्रिक की हो, चाहे उसके बाद हंड्रेड क्वेश्चन वाला मैराथन हो, जीके हो, उसे फ़ायदा मिला जरूर है, ये हंड्रेड परसेंट है। ठीक है बच्चे, चलो आगे चलें। अगला question, the next question on screen, fast question को पढ़िए और आप आंसर दिए फटाफट। दिनेश देवरा, अच्छी बात है बेटा। कालीन भैया, पेपर लीक करते हैं सर आजकल, रिजल्ट भी लीक करने लगे हैं, रिजल्ट के टाइम लाइव। <laughs> ऐसे मत बोल, वैसी दुनिया पीछे पड़ी हुई है और पीछे पड़ जाएंगे सब लोग। कुदरत का करिश्मा सिर। <laughs> ये बोली ना बात, तब दो बजे तक पढ़ते थे आपसे, जो पढ़ेगा दो बजे तक उसको मिलेगा दो बजे तक का। बाकी बच्चे सो जाते थे बेडशीट तान के, बच्चा जो रात को पढ़ रहा था कि सुबह देख लूंगा, उन्हें कुछ नहीं मिलता बेटा। जिसने जगा है ना रात भर, मैं जानता हूं बच्चों ने ऐसे झपकी ले लेके पढ़ाई करी है बेटा, पता है ऐसे तो हो जाता था, मुंह धो लेते थे, पर पीडिया वाली क्लास नहीं छोड़ेंगे भाई। क्लास आ रही है तो देखेगा बच्चा, बस में बैठा है, मंदिर में बैठा है, ट्रेन में बैठा है, छत पे बैठा है, रोड पे बैठा है, पर लाइव ले रहा है, इसका फल मिलता है बच्चे। अभी तो प्री है, मेन में देखना आप चमत्कार, मेन में चमत्कार देखना क्या जलवा होता है, सब मिलेगा। मेन में भी ऐसे ही क्वालिफाइड हो गए जैसे प्री में हो रहे हो। ठीक है बच्चों, चलो Vijay Meena, God bless you बेटा, लव you to, जीते रहो। स्वप्निल शर्मा, जीते रहो बेटा। नम्रता पासी, गॉड ब्लेस यू बच्चे। फटाफट बेटा सारे बच्चे आंसर करें, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, ध्यान रखिएगा। बिल्कुल वर्षा, जीते रहो बेटा सब लोग।
सर ऐसा हम आपके लिए क्या करें कि जिससे क्लास ओपन हो जाए? कुछ मत कर बेटा, सब ठीक है। मैंने पढ़ाया था तब तुम लाइव नहीं आए थे, नुकसान तो होता ही है, मैंने कहा था ना तुमसे। चलो अगली चीज, कृष्णा चौधरी गॉड ब्लेस यू बच्चे। ए मरमर हैज बीन, ध्यान से सुनिएगा जो कह रहा हूं इस क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन बहुत शानदार है, मेरा तो फेवरेट क्वेश्चन है, आप भी इसमें स्टार बना लीजिए, मैं बताऊंगा इस क्वेश्चन में खास बात क्या है। इस क्वेश्चन में कहीं डिजीज नहीं दे रखी, ऑप्शन में से डिजीज छांटनी पड़ेगी। क्वेश्चन पढ़ने के बाद ऑप्शन में से लगा पता लगाना पड़ेगा कि ये क्वेश्चन किस डिजीज का है। A murmur has been discovered during the routine physical examination. 1 year old child, the parents is extremely concerned that diagnosis. Which of the following explanation the nurse indicate understanding the dysfunction? कहीं भी कोई जिक्र नहीं है सिवाय इस बात के कि मरमर पाई जा रही है। अरे मरमर का छोड़ बेटा, मरमर तो हर 90% डिजीज के अंदर पाई जाती है, 90% सीएचडी के अंदर मरमर पाई जाती है बच्चे, आपको पता होगा। श्वेता, श्वेता गॉड ब्लेस यू बच्चे। तो आप ये मरमर को क्या कहें, अब, अब मैं, अब मैं ऑप्शन पढ़ूंगा और ऑप्शन पढ़ के मैं ये पता लगाऊंगा कि डिजीज किसके बारे में, यानी जो ऑप्शन जो दे रखे हैं ये किस बीमारी के बारे में दे रखे हैं, उनके बारे में बात करते हैं, ठीक है बच्चे। The blood shift from the right to left atrium, अच्छा राइट टू लेफ्ट एट्रियम, यानी ये बात कर रहा है शायद एएसडी की, शायद एएसडी के बारे में बात कर रहा है, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट के बारे में बात कर रहा है, ठीक है बच्चे। अब आपने कहा surgical closure by suture, surgical closure by suture, अब आपने कहा और मोस्ट, अच्छा अब तो साफ साफ कह दिया एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट, यानी ये कंफर्म है, ये क्वेश्चन किसके बारे में दे रखा है, एएसडी के बारे में दे रखा है। तो अब आप इस क्वेश्चन को, सर मुझे गॉड ब्लेस यू बोल दो please, Puneet Sharma God bless you बच्चे, पढ़ते रहिए, ईश्वर करेगा सफलता जरूर मिलेगी, ठीक है बच्चे। चलो बेटा पढ़ो। अब आपने कहा इतना तो मुझे कंफर्म हो गया, Karma Chaudhary God bless you बच्चे, इतना तो मुझे कंफर्म हो गया है कि ये बीमारी एएसडी के बारे में बात कर रहा है। किसके बारे में बात कर रहा है? एएसडी के बारे में। Gupta Uma God bless you, Manoj God bless you, Aman जीता रहे बेटा, Jankar Janak Chaudhary God bless you बच्चे, हेमंत का भी मुबारक हो, नन्नू सिंह का मुबारक हो बच्चे, सबको मेरी तरफ मुबारक हो। पढ़े बेटा आप, ऑल इज वेल, बहुत अच्छे। अब आपने कहा ये तो कंफर्म है एएसडी है, अब एएसडी इसको मान लीजिए और एएसडी के हिसाब से ऑप्शन टिक कर दीजिए। अब इस क्वेश्चन को क्या मान लीजिए, एएसडी मान के सॉल्व करेंगे, आप फटाफट सॉल्व हो जाएगा एएसडी मान के। देखो the blood shift from the right to left, right to left यानी ये कह रहा है कि ये है चार चैम्बर, ये है लेफ्ट एट्रियम और ये है राइट एट्रियम, और ये कह रहा है कि ब्लड की शिफ्टिंग होती है राइट से लेफ्ट। गलत कह रहा है बेटा, कभी राइट से लेफ्ट नहीं होती, ब्लड की शिफ्टिंग होती है लेफ्ट टू राइट। कैसी होती है? Left to right, high pressure से लो प्रेशर की तरफ होगी। तो ये कह रहा है कि ब्लड की शिफ्टिंग राइट टू लेफ्ट होती है, गलत बात कह रहा है, ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए थी, दिल दुखाने वाली। समझ आए बच्चे? रजनी बेटा सबको बोल दिया, गॉड आप पढ़ते रहिए, ठीक है बेटा, मैं क्वेश्चन नहीं करा पाऊंगा फिर आपको, ठीक है, ठीक है बच्चे। तो आपने कहा फर्स्ट, आपने कहा चलो ठीक है, तो ब्लड यानी राइट टू लेफ्ट तो शिफ्ट नहीं होगा, ब्लड होगा शिफ्ट बच्चे लेफ्ट टू राइट। तो पहला ऑप्शन तो हो गया गलत। क्या मेरी इतनी सी बात आपको समझ में आ गई? पहला ऑप्शन मैंने एलिमिनेट किया, एलिमिनेट करना आ गया ना, काम आएगा मेन में। एलिमिनेट कैसे करते हैं, ये काम कहाँ आएगा मेन में, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। आपने कहा और बताइए sir, the child has been treated medically with antibiotic to prevent the endocarditis. बिल्कुल आप इसमें इससे क्या करते हो बच्चे, हम एंडोकार्डाइटिस को बचाने के लिए हम इसे मेडिसिन देते हैं, पर मेडिसिन हम इसे पहले नहीं देते, सर्जरी के बाद देते हैं। तो सर्जरी के बाद देते हैं तो आप इसे एंडोकार्डाइटिस समझ के पहले शुरुआत में इलाज नहीं कर सकते, सर्जरी से पहले प्रोफाइलैक्टिक देते हैं, ये बात हमको पता है। तो ये वाला आंसर भी गलत है। चुन चुन कुमारी, गॉड ब्लेस यू बच्चे। अब ठीक है, अब आपने कहा डी भी गया, तो डी भी गया और ए भी गया। अब देखते हैं क्या कह रहा है, most atrial septal defect close spontaneously. ये कह रहा है ज्यादातर जो एएसडी होते हैं वो अपने आप बंद हो जाते हैं। पूजा डेमोर बेटा मेरा यूट्यूब ही सबसे बढ़िया है, तो टेंशन मत ले। तो इसका मतलब है कि स्पॉन्टेनियसली सारे बंद नहीं होते हैं बच्चे, ज्यादातर की आपको सर्जरी करनी पड़ती है। आपने कहा सर्जरी कब करते हैं, आंसर है बच्चे before school age, school age से पहले करते हैं, before school age, school age से पहले सर्जरी करते हैं, अपने आप बंद नहीं होता। तो आंसर सी भी गलत है। तो आंसर क्या बचेगा, surgical closure of patch recommend before the school age. बिल्कुल स्कूल एज से पहले करना पड़ेगा, अपने आप बंद नहीं होगा, इसमें पेच क्लोजर करना पड़ता है एएसडी को। तो एएसडी का आंसर बेटा क्या जाएगा, आंसर आ गया बी। जिसने कॉमन सेंस का यूज किया और जिसने ऑप्शन देख के ये पता लगाया कि बीमारी कौन सी है, उसको आंसर आ गया। और जो क्वेश्चन में ढूंढता रहा कि बीमारी कौन सी है, उसे आंसर नहीं मिला। आंसर मिला ऑप्शन पढ़ने के बाद। कहां मिला बच्चे, आंसर पढ़ने के बाद।
जनक माड़ा जीके से बहुत फायदा हुआ सर, गॉड ब्लेस यू बच्चे। जीके से हुआ है, किसी को जीके से हुआ है बेटा, किसी को ओबीजी से हुआ, किसी को पीडिया से, किसी को साइकेट्रिक से, किसी को कम्युनिटी से, और किसी के भाई की बातों से फायदा हुआ। भाई की हर चीज से फायदा हुआ है। ये बहुत बहुत ईश्वर की मेहर है और आगे भी होती रहेगी। ठीक है बेटा, आगे चलूं, चलूं आगे, बहुत अच्छी बात है। तो बेटा आंसर क्या हो गया इसका? आंसर हो गया बी, ऑप्शन को आंसर। बेटा मेरी बात ध्यान सुनना, आंसर ढूंढना सीखो, आंसर ढूंढना सीखो, अपने आप चल के आंसर नहीं आएगा। जिसको आंसर ढूंढना आ गया, जिसको एलिमिनेट करना आ गया और जिसको एक्सेप्ट समझना आ गया, मैं कह रहा हूं उसका आधा क्वेश्चन तो 80% तो सिलेक्शन उसने कर ही लिया है। जिस बच्चे को ये चीजें आ गई हैं कि आंसर सर्च कैसे करते हैं, एलिमिनेट कैसे करते हैं और एक्सेप्ट का मतलब कैसे यूज करते हैं चीजों को, तो वह 80% तो सिलेक्शन है, 20% और मेहनत कर लो, 100% सिलेक्शन की गारंटी आपके साथ है। गौरव कुमावत कोई बात नहीं बेटा, क्लियर, बिल्कुल। तो ये अगला क्वेश्चन आपके सामने बेटा स्क्रीन पे आ चुका है, फटाफट क्वेश्चन को बताइए और आंसर दीजिए। फटाफट क्वेश्चन आपके सामने, आंसर करिए बच्चा, कमेंट पढ़िए और आंसर करिए बेटा। जो जो क्वालिफाइड हो चुके हैं बहुत बहुत मुबारक हो, क्वेश्चन पढ़िए अब, ठीक है। अब मेन पे ध्यान दीजिए, प्री को भूत को उतारिए, प्री के भूत को उतारिए, मेन पे ध्यान दीजिए। सर आपकी क्लास मोर देन सफिशियंट है, प्यार है आपका बच्चे ये तो। और ईश्वर मैं कह रहा हूं, मैं कुछ नहीं हूं, ऊपर वाला करवाने वाला है, मैं जरिया हूं मात्र करने के लिए, मैं मात्र जरिया हूं। ईश्वर ने कुछ अच्छा काम करवाया और मेरे हाथों करवाया, ये बड़ी खुशी की बात है। महादेव शंकर बेटा बिल्कुल इग्नोर नहीं हो रहा है, मैं कमेंट पढ़ नहीं पा रहा, बहुत ज्यादा कमेंट आ रहा है। महादेव टेंशन मत ले तू, तो ऐसे कैसे भाई है भी अपना, टेंशन मत ले तू। रवीना जायसवाल बहुत अच्छे बच्चे, रवि बैरवा बहुत अच्छे, देखो वाह बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। क्या कह रहा है, मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, कोई रास्ता। अरे गोरू ऐसे मत सोच बेटा, एक एग्जाम ही तो है, क्या रास्ता नहीं है, सब अच्छा है तेरे पास, तू यहीं से सेलेक्ट होगा, मैं बता दूंगा तेरे को, तू टेंशन मत ले, बस तू जुड़ा रहे और मेहनत करता रहे। सबके नहीं हो सकते, पिचासी हजार में से बीस हजार लिए हैं, पर होगा, सबका होगा, ठीक है, दिल छोटा नहीं करते।
भाई को याद करते हो भाई आ जाते हैं, प्यार ये जादू है। आज मेरा आना इत्तेफाक है, आज रिजल्ट आया और मैं क्लास ले रहा हूं आपके सामने। ठीक है बच्चों, इत्तेफाक कुदरत का। सबने बता दिया फटाफट फटाफट फटाफट। Revised which of the following true about the weekly weekly iron folic acid supplement VIFS। Question भी आया था NORCET 2023 के अंदर, आया है ना? हाँ हाँ आया तो है। तो सबने आंसर कहा बहुत अच्छे। मैंने कहा, मैंने आपको देखी पूरी क्लास, क्लास में बहुत बट नहीं हुआ, मेरे मेरे क्वालिफाइड समझ नहीं आया, पर क्या करूं बेटा, कोई बात नहीं, हो जाएगा। कोई अरे ये मैं, मेरे पास कोई गुट्टी नहीं है, पर इतना है जितना का हुआ है उतना अच्छी बात है, जिनका नहीं हुआ अगली बार हो जाएगा। ठीक है बच्चे, अब आपने कहा ठीक, it means सबने आंसर कहा it means exclusively for adults and school. सब बी कह रहे हैं तो मैं पढ़ लूं बी क्या है, बिटवीन एज 10 टू 19 ईयर। बिल्कुल सही बात है कि बच्चे याद रखिएगा कि 10 से 19 साल की महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए, एडोल्सन के लिए ही इसको यूज करते हैं। ये बात एकदम सही है। और इसी के साथ बेटा जिन जिन का आंसर सही है उनके सबके आगे मैं लगा देता हूं बेटा ए, और आंसर है गलत, बी आंसर गलत। आप समझिए, आप समझिए आंसर को बेटा, क्लियर है? अब आपने कहा तो ये तो कंफर्म है। आपने कहा इसमें गलती कहां है, इसमें गलती कहां है? हिम्मत नहीं हारनी है, सबका होगा, हम कह रहे हैं ना, बस पढ़ते रहो। अगर सफलता थोड़ी सी कम रह गई कोई बात नहीं, थोड़ी और दूर रह गई अब की बार और मिलेगी। अब मैं ये बता दूं बी गलत क्यों किया मैंने, आप जल्दबाजी कर गए। एडोल्सन गर्ल्स सही है, एज 10 टू 19 सही है, एक्सक्लूसिवली मतलब होता है सिर्फ, ये दिक्कत है, सिर्फ स्कूल एज की नहीं, नहीं नहीं नहीं, स्कूल एज के बाहर भी देते हैं। स्कूल में तो देते ही हैं, स्कूल गर्ल्स को तो देते ही हैं, स्कूल गर्ल्स के बाहर वाली जो गर्ल्स हैं उनको भी देते हैं। समझ में आ रहा है बच्चे? याद रखिएगा, आप सिर्फ स्कूल वाली लड़कियों को नहीं देते, स्कूल के बाहर जो भी हैं आउट ऑफ स्कूल एडोल्सन को भी देते हैं, गवर्नमेंट स्कूल को भी देते हैं, प्राइवेट स्कूल को भी देते हैं, म्युनिसिपल स्कूल को भी देते हैं और आउट ऑफ स्कूल को भी देते हैं। आउट ऑफ स्कूल वाली जो बच्चियां हैं उनको भी दी जाती है, खाली स्कूल तक एक्सक्लूसिवली नहीं होता। क्वेश्चन में थोड़ा सा ट्विस्ट था, बस वही थोड़ी सी दिक्कत थी।
आपने कहा चलो ये तो कंफर्म है। It exclusively cover government school, नहीं नहीं, गवर्नमेंट स्कूल रूरल एरिया, क्या रूरल और क्या अर्बन, क्या गवर्नमेंट और क्या प्राइवेट, सबको देता है। याद रखिएगा ये बात गलत है कि सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल को सप्लाई होती है, सबको सप्लाई होगी। हम तो स्कूल के बाहर भी सप्लाई करने वाले हैं, अरे हम तो स्कूल के बाहर भी सप्लाई करने वाले हैं, तो हम क्यों डरें इन बातों से? ठीक है बच्चे, अब आपने कहा it recommend the administration of 50 mg, 50 mg नहीं देते, 60 mg देते हैं बच्चे, 50 नहीं देते, 60 देते हैं, और 500 माइक्रोग्राम का पता ही है क्या देते हैं, फॉलिक एसिड देते हैं बेटा, याद रखिएगा। हाँ है ना बच्चे, तो 60 देते हैं, सौ न, सॉरी 60 देते हैं, 50 नहीं देते, और 500 माइक्रोग्राम का फॉलिक एसिड देते हैं। तो बेटा याद रखिएगा इस बात को, तो आंसर ये भी गलत है। फिर मतलब launched by ministry of health and family welfare, बिल्कुल इसका शुभारंभ किसने किया है, इसका शुभारंभ किसने किया है बच्चे, याद रखिएगा, इसका शुभारंभ किया था, इसका श्री गणेश किया था ministry of health and family welfare ने। क्या इतनी सी बात समझ में आई? वीकली देते हैं, फिक्स डे पे देते हैं, आयरन फॉलिक एसिड देते हैं, 10 से 19 साल की बच्चियों को देते हैं, स्कूल की हो या बाहर की सबको देते हैं। क्या इतनी सी बात समझ आई बेटा? बहुत अच्छी बात, जिन जिन का सही है उन्हें बहुत बहुत मुबारक हो। वैसे सही तो बहुत गलत कम का हुआ है ये वाला क्वेश्चन, पर जिन्होंने खुद को सही मान लिया है उनको भी मुबारक हो मेरी तरफ से। वैसे गलत थे तुम सब, वैसे तुम सब गलत थे, ठीक है, पर फिर भी कोई बात नहीं, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने, ऑप्शन के हिसाब से बेटा रितु, महादेव शंकर परेशान मत हो बेटा, मैं तेरे से बाद में बात कर लूंगा, ठीक है। मैं अभी क्लास ले लूं तो मुझे बेटा इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, ठीक है महादेव, इंस्टा पे बात करना, मैं तुझे रिप्लाई करूंगा, अच्छे से बात करेंगे हम, कोई बात नहीं, ठीक है, परेशान मत हो, अभी पढ़ो फटाफट बेटा आंसर, सारे बच्चे कमेंट पढ़ें फटाफट, सब लोग क्वेश्चन को पढ़े पहले अच्छे से, फिर आंसर करें।
और जिन्होंने अभी तक क्लास को लाइक नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, जरूर करें। जीनोमिक के संस्था से जुड़ें और भाई की क्लास को जरूर लाइक करें। That is your moral duty, क्योंकि प्री और मेन दोनों प्री हो चुका, मेन बाकी है, इसलिए जुड़े रहना बहुत जरूरी है। ठीक है बेटा, चलो बहुत अच्छी बात। When interviewing parents who are suspected to child abuse, interviewing of parents who are suspected, जिस पे शक किया जा रहा है फॉर द चाइल्ड अब्यूज, कि उन्होंने अपने बच्चे को क्या किया, अब्यूज किया है। The nurse would use which of the following interview technique, कौन सी चीजें नर्स को फॉलो करनी चाहिए ड्यूरिंग द इंटरव्यू। इंटरव्यू के समय कौन सी चीज को फॉलो करना है वो देखिए बच्चे। प्रगति बेटा यूपीएससी के लिए मुझे कोई आइडिया नहीं है, मैं अभी क्लास नहीं ले रहा, बार बार मत मैसेज करो यूपीएससी यूपीएससी। मुझे यूपी के किसी एग्जाम के बारे में अभी तक कोई प्लानिंग नहीं करी मैंने पढ़ाने की, और अभी निकट भविष्य में पढ़ाने का कोई मूड भी नहीं है यूपीएससी के बारे में। मैं सिर्फ मैं पढ़ाता NORCET के हिसाब से हूँ, मेरा वही हिसाब पढ़ाने का है, बाकी किसी एग्जाम के लिए मैं कोई क्लास नहीं लेता। हाँ, तुम्हारे यूपीएससी, आईआईटी और जो भी एग्जाम है सब यहीं से क्लियर हो जाएंगे अगर आपने NORCET को पढ़ लिया तो। तो बार बार मैं वो टीचर नहीं हूँ कि एक घंटे एचएससी के लिए आऊँ, आधे घंटे यूपीएससी के लिए आऊँ, पंद्रह मिनट एनएचएम के लिए आऊँ, इतना नहीं है बेटा समय मेरे पास, बहुत लिमिटेड एडिशन है भाई के पास। समझ में आ रहा है भाई की क्या डिमांड ज़्यादा सप्लाई कम है, तो कोशिश करिए कि इसी से काम चला लें आप, ठीक है। आपने कहा तो क्या है, तो मैं वन बाई वन करके देख रहा हूं क्या करें। After the interview call child protective services. एक बात मैं बता दूं, ये तो नहीं कर सकती नर्स, प्रोटेक्टिव सर्विस को बुलाने की जिम्मेदारी नर्स के पास तो नहीं है, कम से कम नर्स कैसे बुलाएगी, ये तो मैं पहले बता चुका हूं। तो मैं चाइल्ड अब्यूज केस में कभी भी कभी भी हम नर्स, हम किसी पुलिस वाले को डायरेक्टली या किसी सेफ्टी वाले को प्रॉपरली हम लोग है ना कॉल नहीं कर सकते, क्योंकि हम वो हमारा एरिया ऑफ इंटरेस्ट नहीं है और वो हमारा एरिया ऑफ है ना वर्क नहीं है। ठीक है बच्चे, ठीक है बेटा, तो ये तो हो गया, ठीक है। अब ask the parents what they have done differently to prevent this from the happening to the, ये कह रहा है कि एक बो, बोली नर्स किसको, घर वालों को, तुमने क्या किया अब तक, तुमने क्या किया अब तक बच्चे को चाइल्ड अब्यूज से बचाने के लिए? बोलेगा तू तेरा काम कर, ठीक है मैं कर लूंगा, मेरा बच्चा है ये। और बेचारे मैं तेरे को क्या बताऊं मैंने क्या किया है, मैं तुझे क्यों बताऊं मैंने क्या किया है, मैं नहीं बता रहा, मेरी मर्जी। आई बड़ी पूछने वाली, ऐसे नहीं पूछ सकते ना यार, ये तो गलत बात है। तुम ऐसे कैसे पूछ रही हो पेरेंट्स से कि ask the parents what you could done differently to prevent this child happening from your child, कि आप अपने अपने इस ये सब बचाने के लिए अपने बच्चे के साथ क्या किया है। तो वो तुम्हें इस तरीके से आंसर तो नहीं देगी, समझ में आ रहा है ना। तो याद रखिएगा, थोड़ा टोन नीचे रखिएगा, नर्स हो, नर्सिंग ऑफिसर कहते हैं, हो तो नर्स ही ना बेटा, तो नर्स सॉफ्ट होती है, सॉफ्ट मतलब सॉफ्ट मतलब आलू की तरह पिलपिली नहीं, पर सॉफ्ट कहते हैं उसको। ठीक है बच्चे, बहुत बढ़िया बात, समझ, समझ आ गई। चलो अच्छा, और क्या, approach them in emergency room as soon as possible. जे जैसे ही बच्चा आया अब्यूज का और भाग के गए, बुलाया इधर आओ, पेरेंट्स को बोला कि क्या किया बताओ तुम जरा, पहले क्लियर करो, पहले बताओ कि क्या बात हुई है। अरे भाई सांस ले, इंटरव्यू ले रही है चाइल्ड अब्यूज के बारे में, प्राइवेट में बात होती, पब्लिकली बात नहीं होती, तो इमरजेंसी में बैठ के मत जा, अपनी अपनी समाधि मत लगा लेना कि आ जाओ सब लोग घेर लो और बताओ मैं पेरेंट्स का इंटरव्यू ले रही हूँ कि बताओ क्या हुआ है बच्चे के साथ। सारे डाउट को क्लियर, क्लियर द एयर, सारे डाउट को क्लियर कर दो। इमरजेंसी में करवाएगी सारे डाउट क्लियर, है सांस लेने दे बे। प्राइवेट में बात करते हैं कॉन्फिडेंस में लेके, बिल्कुल धीरे धीरे कान में फुसफुसा के, मजाक कर रहा हूँ, कान में तो नहीं करते पर बात प्राइवेट में करते हैं। तो इमरजेंसी रूम में तो ऑलरेडी भीड़ है, वहां तुम पेरेंट्स का इंटरव्यू नहीं कर सकते। क्या मेरी बात समझ आई बच्चे? बिल्कुल आ रही होगी। अरे आपको नहीं आएगी तो किसको आएगी, आप तो हो ही इतनी ज्यादा शानदार। आपने कहा तो ये काम बढ़िया है तो मैं इमरजेंसी में नहीं करूँ, नहीं इमरजेंसी में नहीं करना है, कौन है बुलाना है कि इधर आओ इधर आओ, अब बताओ क्या हुआ था। ऐसे नहीं, <laughs> ऐसे ऐसे थोड़ा सा करना, साइड में ले जाना, बिल्कुल वहीं थोड़ी पेरेंट्स आए तुम चढ़ गए, ऐसे नहीं करते, गलत बात है। ठीक है बच्चे, बी डायरेक्ट, हाँ प्राइवेट में ले जाओ, डायरेक्ट पूछो, ऑनेस्टी से, अटेंटिव, ध्यान से सुनो, उसको इंपॉर्टेंस दो, उसकी बातें सुनो, उससे बातों को समझिए आप। अरे यार ये, ये मैं यूपीएससी से परेशान हो गया। काय का यूपी पे, यूपीएससी यूट्यूब पे सब पढ़ा रहे हैं बेटा, कहीं और से पढ़ ले, मुझे बख्शो भाई। ओनली स्पेसिफाई फॉर NORCET, भाई सिर्फ NORCET के लिए स्पेसिफाइड है। NORCET के अलावा न मुझे कुछ दिखाई देता है न कुछ सुनाई देता है। ठीक है, खुशमीना अच्छी बात है बच्चे। तो आप भी डायरेक्ट रहना है, ऑनेस्ट रहना है, अटेंटिव रहना है, तभी चीज़ें को सॉल्व होगा। आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा बच्चे कि आप ऐसे मत करिएगा कि कहीं जाके बुला लो, उन पर चढ़ जाओ, ऐसे काम नहीं करना, ठीक है। ठीक है, आप चलें बेटा आगे, बहुत बढ़िया बात। देख ये हुई ना बात, ऐसे तुम फटाफट समझ जाते हो मेरी बातों को। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें। अभी ठीक कर देता हूं। सर ओनली NORCET का पेपर लीक करते हैं। <laughs> अरे ऐसे मत बोल यार, लोग वैसे ही मेरे पीछे पड़े हुए हैं, क्यों मेरे को, क्यों मेरे को फंसाना चाहता है तू? कोई पेपर वेपर लीक नहीं करता, मैं तो पढ़ाता हूँ, आ जाता है तो ठीक है। NORCET का दूसरा नाम भाई है, ये हुई ना बात। रचना कोई बात नहीं बेटा, उसका होगा, महादेव को अच्छी जगह मिलेगा। कहते हैं ना देर आए दुरुस्त आए, उसको बेस्ट मिलेगा। मैं कह रहा हूँ ना, मैंने बहुतों को देखा है, पर लास्ट में जब मिलता है ना तो बहुत अच्छा मिलता है। कुसमीना ऑनलाइन से हो जाएगा सिलेक्शन, टॉप रैंक आ जाएगी तेरी, फर्स्ट रैंक, इतना तो है। हाँ बेटा, जो प्री में सारे क्वालिफाइड हैं, जो जो नाम आए सब मेन एग्जाम लिखेंगे। जून में भी आए थे, सितंबर में प्री में भी आए थे, छप के आए थे, डिट्टो सेम क्वेश्चन आए थे, फिर आएंगे। बहुत अच्छी बात है। अब बताइए क्या कहना चाह रहा है question. In an interview suspected child abuse, the child mother openly discuss, एक इंटरव्यू फॉर सस्पेक्टेड, सस्पेक्टेड है चाइल्ड अब्यूज का, उसकी मां का इंटरव्यू ले रहे हैं। उसकी मां ने कहा, सी फील, मुझे लगता है हर हस्बैंड, उसका पति, टू एग्रेसिव, बहुत गुस्से वाला है, इन डिसिप्लिनिंग, अनुशासन के लिए, देयर चाइल्ड, बच्चे के ऊपर। द चाइल्ड फादर स्टेट, जब बाप से पूछा तो बाप कह रहा है, being school custodian I see kids every day that are bad, बच्चे रोज दिन प्रतिदिन बिगड़ते जा रहे हैं, because they don't get enough discipline at home, क्योंकि उन्हें घर पे सही तरीके से डिसिप्लिन नहीं सिखाया जा रहा है। That will not happen to our child, इसलिए हमारे बच्चे के साथ ऐसा ना हो, इसलिए मैं डिसिप्लिन पूरा रखता हूं।
अच्छा ऐसा खुद तो, तो बिगड़ा हुआ है बे। Based on this remark the nurse would make the following diagnosis. इस रिमार्क के बेस पे नर्स ने क्या डायग्नोस बनाया, नर्सिंग डायग्नोस क्या बनाया, इतनी सी बात है, इतने भी आपने दिल छोटा कर लिया। ले भाई ये क्वेश्चन देख, सुन, मेन का क्वेश्चन है ये, सोच ले तो इसकी स्क्रीनशॉट शॉट ले ले तो इसका आएगा, मेन में आ सकता है ये क्वेश्चन, मेन के लिए इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, ठीक है, ध्यान रखियो। चलो आपने कहा ठीक है सर, बताइए क्या क्या संभावना मैं कर सकता हूं। पहला, ineffective coping abuse, coping abuse, ineffective coping abuse, ये तो इनकम्प्लीट है, ये सेंटेंस कैसा है, इनकम्प्लीट है, क्योंकि अगर कंप्लीट होता, कंप्लीट में होता रिलेटेड टू, ये कोपिंग जो है इनएफेक्टिव है, रिलेटेड टू किससे रिलेटेड है कोपिंग इनएफेक्टिव, ऐसा होता तो ये पूरा होता। तो डी वाले जिन्होंने टिक किया है वो तो बहुत भयानक वाले गलत हैं। हर्षित हर हरिस्ता गॉड ब्लेस यू बच्चे, बहुत बहुत मुबारक हो जितने क्वालिफाइड हुए हैं, ठीक है बच्चे। अब आपने कहा ठीक, अब बताइए fear related to retaliation by the father, ये कह रहा है कि जो फियर है वो पेरेंट्स की, वो पिताजी की बिहेवियर की वजह से है, पिताजी की बिहेवियर की वजह से फीवर है, फियर है। तो एक बात बताओ, इसमें फियर है कहां? बच्चे ने तो कुछ बोला ही नहीं, बच्चे ने कहीं जिक्र किया है कि उसे डर लगता है, बच्चा तो सस्पेक्टेड है, तो किस बात का डर? तो fear related to father relation, father का व्यवहार की वजह से बच्चा फियर में है, बच्चे से तो बात तक नहीं की, इतनी बकवास तो मां करके गई है, ये तो मां बाप से बात हुई है, बच्चे के टाइम फादर के रिटाइलेशन से बच्चे में फीवर, बच्चे में फियर हो जाएगा, ऐसा कोई जिक्र इस क्वेश्चन में तो नहीं कहा गया। भगवान आपका आशीर्वाद यूं ही बना रहे, हमारा जीवन हमारे लिए भगवान के समान। अरे नहीं बेटा, मैं बहुत छोटा इंसान, आपका भाई हूँ, इतना काफ़ी है। भगवान भगवान तो मैं नहीं, बहुत तुच्छ हूँ और आपका भाई हूँ, आप सबका भाई हूँ, और यही मेरे लिए सबसे बड़ी उपाधि है। बेस्ट डिग्री ऑफ माइन भाई, पीएचडी, एमफिल, एमएससी, बीएससी सब इसके नीचे हैं। सबसे बड़ी डिग्री भाई और आपका भरोसा, आप जो फेथ करते हो ना, ये सबसे बड़ी बात है मेरे लिए।
तो इसके लिए मैं तहे दिल से आपका शुक्रगुजार हूँ, हमेशा से रहूँगा और मैं मेरा बेस्ट करता हूँ आप लोगों के लिए। आप लोगों से जो कनेक्शन है ना, लिटरली मुझे नहीं पता कि यहाँ जो साढ़े तीन हज़ार बच्चे पढ़ते थे लाइव में, दो हज़ार भी खूब पढ़े हैं, ढाई हज़ार भी तो हमेशा पढ़ते थे। मुझे नहीं पता कौन मेरा जीनोमिक का है, कौन जीनोमिक का नहीं है। मैंने कभी इस बात से फ़र्क महसूस नहीं किया कि किसको मैं पढ़ा रहा हूँ। इतना पढ़ा रहा हूँ कि अगर कोई किसी और कोचिंग का भी पढ़ रहा है ऑनलाइन, तो वो मुझ पर भरोसा करके पढ़ रहा है ना, वो जानता है कि भाई के पास चलेंगे तो कुछ नया सीखने को मिलेगा और एग्जाम में फ़ायदा हो जाएगा। मैंने कभी इस बात में डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया, नहीं तो मैं ना इसको अपनी ऐप पे पढ़ाता, मैं ऐप पे लाइव क्लास लेता पेड यूजर्स के लिए जो ऑनलाइन वाले बच्चे हैं, पर मैंने वैसा नहीं किया क्योंकि मैं जानता हूँ। अरे ठीक है ना, हर चीज़ पैसा पैसा नहीं होती। अब तुम जितने खुश हो ना, तुम्हारे चेहरे की खुशी से ना मेरा हीमोग्लोबिन पाँच बढ़ गया, ये मानो। तुम्हारे सबके चेहरे खुश हैं, मैं भी बहुत खुश हूँ। बस इतना है बच्चे, और कोई खास नहीं है, बस आप पढ़ते रहिए, सब अच्छा होगा। ठीक है बच्चे। अब आपने कहा ठीक है, actual injury related to poor impulse, actual injury, अरे सस्पेक्टेड है ये, एक्चुअल इंजरी नहीं है इसको। आसी खान, मैं भी अदर कोचिंग से ऑफलाइन, कोई बात नहीं बेटा, कहीं से भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता बच्चे। रचना, मैं कैसे पहचानूंगा बेटा, मैंने तेरे को देखा ही नहीं ऑफलाइन में कभी, तू पहचान लेना बेटा, तूने तो मेरे को देखा है ना, तू पहचान लेना, मैं पहचान लूंगा, बोल देना मैं रचना हूँ। चमक चलो बेटा, मैं जीनोमिक्स से नहीं किसी और कोचिंग, मुझे पता है बेटा, कोई फर्क नहीं पड़ता जिस भी कोचिंग के हो, मैं जानता हूँ बहुत से अलग अलग कोचिंग के हो। ठीक है बच्चे, आगे चलें। अब आपने कहा एक्चुअल इंजरी है नहीं है, altered family process related to physical control by father, father बहुत कंट्रोल करता है, मारता नहीं है, इंजरी नहीं पहुंचा रहा पर कंट्रोल करता है। खेलने खेलने नहीं जाओगे, बैठो, मम्मी खेलने नहीं जाने दे रहे, नहीं जाएगा, और तू चुप रहे, तूने बोला ध्यान रखना, ये कहीं नहीं जाएगा। पूरी फैमिली का प्रोसेस अल्टर्ड हो गया, घर में माहौल ही वैसा रहता है ओवर डिसिप्लिन वाला। तो ये वाला सही है, अल्टर्ड फैमिली प्रोसेस हुआ है। और रीजन कोई पूछे तो physical control by father, father ज्यादा फिजिकली कंट्रोल करते हैं, ओवर कंट्रोल करते हैं बच्चों को, इसलिए घर का प्रोसेस बिगड़ा हुआ है। इसलिए आंसर क्या जाएगा बेटा, सी। रजनी शाह सर, मैं भी किसी कोचिंग से नहीं हूँ बट आपकी क्लास लेते हैं most time, God bless you बच्चे। अच्छी बात है बेटा, बस पढ़ते रहो, हम सिर्फ सिर्फ आपके शिष्य हैं बस, बहुत अच्छी बात है बच्चे, गॉड ब्लेस you. सर मेरा आज प्री में आपके कारण हुआ है, गॉड ब्लेस यू बच्चे।
सर आप ग्रेट हो, मैं क्वालिफाई तो नहीं हुआ बट ये पूरे कंटेंट पहले मिल जाते तो मैं इधर उधर भटकना ना पड़ता। गॉड ब्लेस यू बच्चे। एसएसपी क्वालिफाई हो गया, बहुत अच्छे बेटा। चलें बेटा, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने बेटा ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें। डॉक्टर अनुपम वर्मा, मैं पहली बार कोचिंग ज्वाइन कर रहा हूँ ऑनलाइन आपकी, गॉड ब्लेस यू बच्चे, मैं ऑनलाइन से हूँ, बहुत अच्छी बात बेटा। चंदा देवी, गुरुदेव की जय हो, पुराने स्टूडेंट के आपके NORCET प्री क्लियर हो गया, गॉड ब्लेस यू बेटा चंदा देवी, जीते रहो। Satyaprakash Sharma qualified, God bless you बच्चे। मोहित अभी क्वालिफाइड, गॉड ब्लेस यू बच्चे। Ram Chaudhary qualified, God bless you बच्चे। अर्जुन क्वालिफाइड, जीते रहो। भागचंद बैरवा, जीते रहो बच्चे। नरेंद्र जीते रहो। मनोज जीते रहो बच्चे। अजय, मैं कितने नाम लूँ, अब तुम देख रहे हो जितने तो लोगों को पढ़ने नहीं आते, जितने तो लोगों की क्लास में लाइव नहीं आते, उससे ज़्यादा तो सिलेक्शन वाले आ गए। जलवा है कि नहीं है? मानते हो कि नहीं मानते हो भाई को भी तुम लोग मानते हो कि नहीं मानते हो? चलो बहुत अच्छी बात, गॉड ब्लेस यू सबको बेटा, सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। पूनम गॉड ब्लेस यू बच्चे। चलें, बताओ बताओ फटाफट बेटा क्वेश्चन का आंसर। भाई को मल्टीविटामिन मानते हैं, गॉड ब्लेस यू बच्चे। मजा आया एग्जाम में? बिल्कुल आया होगा। <laughs> सर मैंने आपकी कोचिंग की थी, लेकिन कोचिंग के बीच में चाय पर चर्चा हो गई थी और कोचिंग कुछ दिनों के लिए बंद हो गई थी। गॉड ब्लेस यू बच्चे। पुराने की बात कर रहा है शायद बेटा, कोई बात नहीं। दिनेश मीना, किस किस ने मेरी क्लास ली है थैलेसीमिया की, किस किस बच्चे ने मेरी क्लास थैलेसीमिया की ऑफलाइन पढ़ी है? जिस जिसने ऑफलाइन पढ़ी है ना, एक झटके में आंसर दे देना। अगर इस क्वेश्चन को गलत किया ना, इतना बुरा मार पिटेगी, ध्यान रखना। जिस बच्चे ने थैलेसीमिया की मेरी ऑफलाइन क्लास ली है वो इस क्वेश्चन को गलत कर दिया ना, तो मुक-, मुक्का मार मार के कूले पे डिंपल बना दिया जाएगा। समझ आया? अगर इस क्वेश्चन को गलत किया तो। ये कॉपी में साफ लिखा रखा है स्टार बना के कि आयरन ओवरलोड, आयरन ओवरलोड वाले क्लाइंट को, आयरन ओवरलोड वाले क्लाइंट को जो सबसे ज्यादा इंफेक्शन होता है, जो सबसे ज्यादा इंफेक्शन के चांस होते हैं बेटा, वो किसके होते हैं? यर्सेनिया, यर्सेनिया एंटेरो, एंटेरोकोलिटिका, यर्सिनिया एंटेरोकोलिटिका। समझ आए बच्चे? बिल्कुल, Yersinia enterocolitica is the most common infection in iron overload. Selection मेरे लिए जरूरी है, बट सर आप हमेशा वैल्यूबल रहोगे। बेटा मैं भी रहूंगा, तेरा सिलेक्शन भी हो जाएगा, दोनों काम तुझे एक साथ मिल जाएंगे, ठीक है। पर हाँ, मेन के बाद वफादार रहना, मेन के बाद वफादार रहना। अगर मेन के बाद अगर वफादारी छोड़ी ना तो मेन भी छूट जाएगा। Student should be loyal, student को लॉयल रहना चाहिए टीचर के साथ। और ये प्री में क्वालिफाई होने वाले बच्चों से कह रहा हूं, अगर, अगर आप वफादार रहोगे ना तो ईश्वर भी आपके मेहनत के प्रति वफादार रहता है। आप फेथफुल रहिए, ऐसे नहीं सिलेक्शन हो गया मेन में फिर भूल गए कि कौन बे पीडिया वाला काहे के जीनों में काहे का नौ बजे का, का गीत काहे को दो बजे तक पढ़ना। मुझे पता है ऐसा करते हैं कुछ लोग पैसों के लालच में। तुम वैसा मत बनना, तुम वैसा मत बनना, ठीक है बच्चे। गॉड ब्लेस यू बच्चे। अगर गद्दारी करोगे तो रिजल्ट मिलोगे। <laughs> सर मैं आपका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, आपका सामने लेट कर दिया आपके पास आने में, बट पीडिया का मैराथन मिस कर दिया, प्लीज़ ओपन कर दीजिए बेटा। पीडिया पीडिया पीडिया, मुझे खा लो तुम लोग यार, मेरे पीछे पड़ गए पीडिया का मैराथन। चलो अगला, अगला क्वेश्चन।
जीते रहो बच्चे। फटाफट बेटा आंसर दो, सारे बच्चे आंसर करो, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा। Give the right answer fast. A child is admitted with the diagnosis of sickle cell anemia. The nurse discuss which with his disease with him and emphasize the following information. कौन सी बात पे ज्यादा ध्यान देने वाली है? हुआ क्या है रे पेशेंट को? सिकल सेल एनीमिया हुआ है इसको। चलो देखते हैं वन बाई वन, ईश्वर कृपा से क्या कहना चाह रहा है। He should not worry about having children because this disease passed only the female. उसने कहा इधर आ, तू टेंशन मत ले, तेरे पास ये व्यवस्था ही नहीं है। कौन सी व्यवस्था नहीं है? ये बीमारी फैलाने वाली नहीं, नहीं ऐसा मुझे लगा बच्चा पैदा करने वाली नहीं, नहीं वो तो व्यवस्था है, फैलाने वाली नहीं है। तू मत टेंशन ले, खाली तेरी बीवी से फैलेगी बीमारी, तू मस्त रह, तेरे को काय को लोड है बे। ऐसा है क्या? हाँ हाँ, तो ये मान के चलो वो कह रहा है कि सिर्फ तेरी बीवी से फैलेगा, तुझसे नहीं फैलेगा। ऐसा है, सिकल सेल एनीमिया मेल और फीमेल दोनों फैलाते हैं, ऑटोसोमल रिसेसिव है। कैसी डिसीज है? ऑटोसोमल है। अब ऑटोसोमल रिसेसिव डिजीज है तो फिर तो बात समझ में आ गई ना कि मेल भी फैलाएगा और फीमेल भी फैलाएगी, तो मेल और फीमेल दोनों फैलाएंगे ना इसको तो। हाँ ये तो तुम सही कह रहे हो, तो वो और मैं तो सही कहता ही हूं, तो तुम ऐसे मत सोचो खाली फीमेल फैलाएगी, मेल भी फैलाएगा और फीमेल। और ऐसी गलत बात मत बोलो आप इसको, ऐसी गलत बात नहीं करनी अपने को, ठीक है? ठीक है सर, नहीं करेंगे। और बताओ सी क्या कह रहा है? He should not concern about having fly on computer aeroplane weekly basis के। सुन तू है ना वीकली जहाज में जाकर कहीं कोई दिक्कत नहीं, तू क्यों टेंशन ले रहा है? ऐसा है हाइपोक्सिया हो जाता, एयर पे, हाई एल्टीट्यूड पे ऑक्सीजन की कमी होती है। आपने कहा अच्छा ऐसा है, हाई एल्टीट्यूड पे ऑक्सीजन कम होती है और इस केस में हाइपोक्सिया हो जाता है। तो बेबे एक बात को ध्यान में रख बेबे कि अगर हाइपोक्सिया होगा तो हाइपोक्सिया क्या करता है, सिकलिंग के प्रोसेस को बढ़ा देता है। किसके प्रोसेस को बढ़ा देता है? सिकलिंग के प्रोसेस को बढ़ाएगा, और सिकलिंग बढ़ेगी तो ऑब्स्ट्रक्शन बढ़ेगा, और ऑब्स्ट्रक्शन बढ़ेगा तो बीमारी बढ़ेगी। काय को पा इसको भेज रहा तू, काय इसे भेज रहा पहाड़ में, प्लेन में, एरोप्लेन में मत भेज भैया, वहां सिकलिंग ज्यादा हो जाएगी, हाइपोक्सिया हो जाता। लॉजिक देख रहे हो तुम कैसे चट्टान के जैसे आ रहे। आपने कहा चलो ठीक है सर, और बताओ। He daily diet should include large amount of fluid. मैंने कहा ये बात एकदम सही कह रहा छोरा। इसने कहा क्या कि ऐसा करो डॉक्टर साहब के लार्ज फ्लूइड लेना, तुम ज्यादा पानी पीना, इससे क्या होगा, ब्लड की जो विस्कोसिटी है वो कम हो जाएगी। अच्छा ब्लड की विस्कोसिटी कम हो जाएगी, मैंने कहा और ब्लड की विस्कोसिटी हो जाएगी तो ब्लड हो जाएगा पतला, और पतले ब्लड में, पतले ब्लड के अंदर क्या होगा बच्चे, सिकलिंग के चांस क्या हो जाते हैं, सिकलिंग के चांस कम हो जाते हैं और ऑब्स्ट्रक्शन के चांस भी कम हो जाते हैं। ऐसी बात तो मेरे को सही लगी कि ये बात एकदम सही कह रहा है ये। क्या मेरी बात इतनी समझ आई? तो मैंने कहा यो बात तो सही कही तेने छोरे कि यहाँ तो पानी जम के पिलाना है भाया। मैंने कहा पानी में कमी नहीं आने देना। हाँ ये बात तो सही कह रहे हो sir. He should monitor sputum, stool and urine for the sign of bleeding. कि देख लो कहीं यूरिन से तो नहीं निकाल रहा है ये ब्लड, क्या स्टूल से निकाल रहा हो ब्लड? काहे को निकालेगा ये ब्लड? नहीं सिकल सेल एनीमिया है इसको, तो सिकल सेल एनीमिया में ब्लीडिंग डिसऑर्डर नहीं होता है रे। सिकल सेल एनीमिया में ब्लीडिंग का कोई फर्क नहीं पड़ता कि ब्लीडिंग निकालता ही जाएगा। कौन सी प्लेटलेट कम हो गई है सिकल सेल एनीमिया में? अरे अप्लास्टिक एनीमिया थोड़ी है भाया, सिकल सेल एनीमिया है, इसमें काहे को बढ़ेगी ब्लीडिंग, काहे को हेमेचूरिया और काहे को मलेना। तुम फालतू में देख रहे हो इसके झागों को। तुम सुबह सुबह बैठ के टॉर्च से स्टूल देख रहे हो, बोला लग तो लाल सा रहा है, लाल सा नहीं है, रात को टमाटर खाए थे वो निकाल रहा है ये। अच्छा अच्छा मुझे लगा ब्लीडिंग कर रहा है, काहे की ब्लीडिंग करेगा सिकल सेल एनीमिया में? राहुल रघुवंशी बहुत बहुत मुबारक हो। तो आंसर बेटा क्या जाएगा? आंसर जाएगा बी। क्या जाएगा आंसर? बी। बोलो आज के आनंद की जय। कैसा लग रहा तुम लोगों को? बोला बढ़िया सा लग रहा। तो sickle cell anaemia autosomal recessive disorder है। कैसा है? ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है ये।
ठीक है। ओ भाई अंगदी चुकंदर खाया था। क्या चाहिए सिकल सेल एनीमिया में चांस बता दीजिए न्यूबॉर्न में। क्या चांस बताऊं बेटा, रिसेसिव डिसऑर्डर है यार, तू कैसे कैसे अब मैं इतना डिटेल में पढ़ाऊंगा तो कैसे काम चलेगा। सुन ले, ये है कैपिटल एस कैपिटल एस, इसे कहते हैं नॉर्मल। ये है कैपिटल एस स्मॉल एस, इसे कहते हैं कैरियर। और स्मॉल एस स्मॉल एस, इसे कहते हैं पेशेंट। अब तू ये देख ले कि माँ कैसी और बाप कैसा है, वैसे क्रॉस करा लेना। एग्जाम्पल बता देता हूँ, तू कह रहा है तो तू दुखी लग रहा है इसलिए मुझे प्री के बाद दुखी लगा इसलिए बता रहा हूँ मैं तुझे, सुन ले अब, ठीक है। तो अगर माँ मान ले कि माता जी तो कैरियर हैं, मैंने कहा अच्छी बात है माता जी कैरियर हैं, तो अब बताओ, और बाप जो है वो पेशेंट है, मैंने कहा ये लो लगवा दी इसने तो थुली, तो बाप तो है, माँ तो है कैरियर, बाप है पेशेंट, बताओ कैसा होगा क्रॉस। कर दो क्रॉस, करने में क्या है, क्रॉस लो, क्रॉस तुम पेपर पे करना, कहीं माँ सामने बैठ के माँ बाप का क्रॉस करवा दो, बोला करो मैं देख रहा हूँ यहीं बैठा हूँ मैं, और जैसे ही क्रॉस हो जाए बता देना, ऐसे नहीं करना है, पेपर पे क्रॉस करवाना है। तो आपने कहा बताइए जरा, तो मैंने कहा याद रखिएगा माँ कैरियर है तो माँ हो गई है एक कैपिटल एक स्मॉल, और बाप है पेशेंट तो बाप हो गए दोनों स्मॉल, एक कैपिटल एक स्मॉल, एक कैपिटल एक स्मॉल, एक स्मॉल एक स्मॉल, एक स्मॉल एक स्मॉल, दो फिफ्टी परसेंट चांस तो क्या है, फिफ्टी परसेंट चांस है पेशेंट होने के और फिफ्टी परसेंट चांस है कैरियर होने के। ऐसे निकाल लिया कर, क्या दिल एक फटने वाली बातें कर रहा मियाँ, ऐसे काम चलता है क्या छोरे। पंकज कुमार 98% है आपकी कृपा से, गॉड ब्लेस यू बच्चे। अब तो समझ में आया था ना कि नहीं आया? अब तू फटाफट बोल दे, तू बोलेगा तो आगे बढ़ूंगा मैं। समझ आया कि नहीं आया? मैंने तेरे लिए इतनी मेहनत की है ये, जल्दी बता कौन पूछ रहा था मुझसे कि बताना बच्चों में क्रॉस कैसे होगा। ठीक है चलूं आगे अब। हाँ ऐसे ही बता देता हूं मैं तो, इसलिए ध्यान में रखना। आज मूड सही है भाई का, तो भाई क्या है आज तुम्हें साइकिल सपोर्ट दे रहा है, इसलिए मैंने बता दिया। पंकज ठीक है बेटा, चलो चलें आगे। छोटू प्रजापत बड़ा अच्छी बात है, गॉड ब्लेस यू। अगला क्वेश्चन आपके सामने बेटा ये रहा, ये क्या है? ये सिकलिंग है। देखो जो ब्लडी, जो बड़ी ब्लड वेसल्स होती हैं, Pankaj Kumar, God bless you बच्चे। तो बेटा जो बड़ी ब्लड वेसल्स होती हैं, जो बड़ी होती हैं, वहां पर सिकलिंग के चांस कम होते हैं, पर जो छोटी ब्लड वेसल्स हैं वहां पर ऑब्स्ट्रक्शन के चांस ज़्यादा होते हैं। यहाँ पर सिकलिंग है, सिकल शेप आरबीसी हो जाती है, तो सिकल शेप आरबीसी के बाद उसके जमने के और रुकने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। इसलिए बच्चे याद रखिएगा कि छोटी ब्लड वेसल्स पे सिकलिंग के ऑब्स्ट्रक्शन के असर बुरे पड़ते हैं। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन। 88 है, मेन तक साथ बनाए रखना, कोशिश है बेटा मेन तक साथ बनाए रखने की। देखो क्या होता है, ईश्वर चाहेगा सब बढ़िया होगा। फटाफट फटाफट बेटा आंसर करो सारे बच्चे। Sunil Rajput, God bless you बेटा। A term neonate experience no distress at birth and has APGAR score 9. Her mother has asked for the breastfeed following the delivery. Immediately after the birth, neonate was most susceptible for heat loss. बहुत अच्छी बात। Most appropriate intervention to conserve heat loss and promote bonding. Promote bonding, ये बात पते की बोल दी है। खाली तापमान नहीं बढ़ाना है, बॉन्डिंग भी इंप्रूव करनी है। खाली तापमान नहीं बढ़ाना है, बॉन्डिंग भी इंप्रूव करनी है। इसलिए बच्चे याद रखिएगा, बच्चे को माता जी के चेस्ट पर रख दीजिएगा, दोनों ब्रेस्ट के बीच में, और वहां पर बच्चे को तापमान भी मेंटेन रहेगा और बच्चे को मां से बॉन्डिंग भी अच्छी रहेगी और मां को भी बच्चे से अच्छी बॉन्डिंग रहेगी।
अब आपने कहा सर बाकी ऑप्शन गलत कैसे हो सकते हैं, उसके बारे में बात कर लेते हैं। Place the her under the radiant warmer, radiant warmer में रखने से हाइपोथर्मिया की समस्या तो खत्म हो जाएगी, हाइपोथर्मिया की समस्या तो क्या हो जाएगी सॉल्व, पर तू बॉन्डिंग का क्या करेगा, माता माँ थोड़ी लेटेगी इंक्यूबेट, रेडिएंट वार्मर में बच्चे के साथ माँ थोड़ी लेटेगी, बॉन्डिंग अच्छी नहीं बनेगी, तो हाइपोथर्मिया तो ठीक हो जाएगा, बॉन्डिंग की व्यवस्था नहीं बैठ पा रही है, इसलिए रेडिएंट वार्मर आंसर गलत है। आपने कहा dry her with the blanket, कि ब्लैंकेट से ड्राई कर दीजिए, बिल्कुल ब्लैंकेट से ड्राई करने को मैं मना नहीं कर रहा, ब्लैंकेट से ड्राई कर दोगे तो हाइपोथर्मिया के चांस कम हो जाएंगे, एवेपोरेशन नहीं होगा, तो बच्चे में हीट लॉस भी नहीं होगा। पर इसे पहुंच के रख देने से बॉन्डिंग थोड़ी ठीक हो जाएगी, बात तो बॉन्डिंग की हो रही है ना। Place her on heated pad, गरम पैड पे रख दो, कूले जल जाएंगे बच्चे के, गरम पे नहीं रखने, काय को रखना गरम पे, खाली तापमानी प्रॉब्लम थोड़ी है, अरे बॉन्डिंग भी तो देखनी है, बार बार बॉन्डिंग के बारे में बात कर रहा हूं, आप तो जानते ही हो कंगारू मदर केयर से बॉन्डिंग बढ़ती है, ये बात तो आपको अच्छे से पता है। स्किन टू स्किन कॉन्टेक्ट से बॉन्डिंग और अच्छी हो जाती है, और ये बात सच है। जो बात अच्छे से तुम जानते हैं वो समझते हैं कि अगर माँ और बच्चे के बीच की बॉन्डिंग अच्छी करनी है तो स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट दीजिए। कॉन्टैक्ट ही ऐसा है स्किन का, स्किन से स्किन कॉन्टैक्ट होता है तो बॉन्डिंग अपने आप अच्छी हो जाती है, इसमें तो कोई दोहरा ही नहीं है किसी प्रकार का। समझ आ रहा है बच्चे? अब पर but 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 question यही खत्म नहीं होता है। Kusum Yadav, God bless you बच्चे, जिन जिनका पीरियड क्लियर हो गया, ठीक है। क्वेश्चन यही खत्म नहीं हो रहा है अभी, आप समझिए, भावनाओं को समझिए क्या कहना चाह रहा है। ये कहना चाह रहा है कि और बताओ इसके बारे में क्या है। तो बॉन्डिंग, ब्रेस्ट फीडिंग, सारे फायदे मिल रहे हैं। किससे? बॉन्डिंग अच्छी हो रही है, ब्रेस्ट फीडिंग अच्छी हो रही है, हाइपोथर्मिया से अच्छा बचाया जा रहा है, तो ये सारी चीजें अच्छी हो रही हैं मात्र किससे? स्किन टू स्किन कॉन्टेक्ट से। मुस्कुराइए आप भाई की छत्र छाया में, गॉड ब्लेस यू. ठीक है बच्चे, चलो बहुत बढ़िया। अब आपने कहा सर इसके बारे में और प्रकाश डालिए, डालते हैं प्रकाश, टॉर्च लाते हैं और प्रकाश डालते हैं। अब समझिए क्या कह रहा है। आपको ये बात समझ में रखना है कि आपको तुरंत ही बच्चे को मां के चेस्ट पे क्यों रखना है, इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है फर्स्ट पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी। तो बच्चे मैं आपको पढ़ा रहा हूं पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी, यानी मैं पढ़ा रहा हूं फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन, और ये मैं पहले पहले पढ़ा चुका हूं। कॉपी लेके बैठे हो तो नोट्स बना लेना, इसमें से क्वेश्चन फिर एग्जाम में आ सकता है। तो बच्चे फिजियोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल अडेप्शन होता है, अडेप्टेशन, अडेप्टेशन फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन होगा तो बच्चे हम कैसे इसके बारे में बात करेंगे, तो याद रखिएगा इसमें पहले जो छः से आठ घंटे होते हैं, पहले जो छः से आठ घंटे होते हैं वो अडेप्टेशन में कोई बच्चा गुजारता है। इस अडेप्टेशन वाले पीरियड को तीन पीरियड में डिवाइड किया गया है। पहला पीरियड कहलाता है फर्स्ट पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी, दूसरा कहलाता है पीरियड ऑफ इनएक्टिविटी और तीसरा कहलाता है सेकंड पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी। तो बच्चे तीन पीरियड होते हैं, तीन में से मैं पहला पढ़ा रहा हूं बच्चे, इसे कहते हैं first period of first period of first period of reactivity, first period of reactivity. क्या मेरी इतनी सी बात आपको समझ आई बच्चे? बात है कि फर्स्ट पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी कितने समय का पीरियड होता है बच्चे, वो बताइए आप। क्वेश्चन को ढंग से पढ़ लीजिए और जो मैं पढ़ा रहा हूं इसको समझ लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार नहीं पढ़ाया जाता, इंपॉर्टेंट चीजें मैं जो डेटा बता रहा हूं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। राजेश गुजारिया फ्रेंड है कि गर्लफ्रेंड है, पहले ये बता कौन है, इसका नाम बता मुझे, मैं उसके लिए बोलूं फिर। राजू मेघवाल, राजू मेघवाल है, अच्छी बात है बेटा, राजू मेघवाल तेरा हो जाएगा, परेशान मत हो, दुखी मत हो, मैं कह रहा हूँ ना सौ परसेंट निकाल देगा अगला NORCet, ठीक है, दुखी मत हो, बस पढ़ते रहिए, सही जगह जुड़िए। तो फर्स्ट पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी के बारे में बात कर रहा है, तो बच्चे ये कितने टाइम का होता है? आंसर है बच्चे तीस से लेके साठ मिनट का पीरियड होता है, फर्स्ट पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी कहते हैं। आपने कहा ठीक है सर, ये मुझे याद रहेगा। ये इसके अंदर बच्चा क्या होता है, इसके अंदर एक्टिव न्यूबॉर्न होता है। क्या होता है? एक्टिव न्यूबॉर्न होता है, वो देखिए। तो पहला तो बच्चे तीस से साठ मिनट है, फर्स्ट पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी कहलाता है और इसमें न्यूबॉर्न एक्टिव होता है। इसमें इस समय पर जो सक होता है, वो सक नहीं जो किसी पे करते हैं सक, वो दूसरा वाला जो सक होता है वो स्ट्रॉन्गेस्ट होता है, सबसे मजबूत जो सक होता है वो बच्चा कब करता है? फर्स्ट पीरियड रिएक्टिविटी के। और इसीलिए आपसे कह रहे थे कि इस एक घंटे में ब्रेस्ट फीडिंग करवा देना, क्योंकि इस समय सबसे ज्यादा सकिंग स्ट्रॉन्ग होता है, तो ब्रेस्ट फीडिंग स्टार्ट हो जानी चाहिए। किसके अंदर? फर्स्ट पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी के अंदर ब्रेस्ट फीडिंग स्टार्ट हो जानी चाहिए। क्या इतना लॉजिक समझ में आ रहा है बच्चे? क्या इतनी सी बातें समझ आ रही हैं बेटा? याद रखिएगा कि इसके अंदर जो सक होता है, जो सकिंग होती है वो स्ट्रॉन्गेस्ट होती है, इसलिए ब्रेस्ट फीडिंग का समय, ब्रेस्ट फीडिंग स्टार्ट कर देते हैं बच्चे कब? आंसर है breast feeding should be start within the period of first period of reactivity. First period of reactivity के अंदर इसमें स्टार्ट करवा देते हैं। क्या इतनी बात समझ आई? मैंने कहा चलो ये भी याद रहेगा, एक एक पॉइंट को कॉपी में लिख लीजिएगा, बाद में समय नहीं मिलेगा आपको रोने के अलावा किसी बात का। आपने कहा अर्ली स्किन टू स्किन कांटेक्ट। अगर आप स्किन टू स्किन कांटेक्ट दे रहे हो तो आप मुझे ये बताइए कि अभी तो बच्चा कौन से पीरियड में, फर्स्ट पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी है, तो याद रखिएगा ये आइडियल कंडीशन है इसको skin to skin skin to skin contact देने के लिए, क्योंकि इसके माइंड में जो प्रोग्रामिंग है, जो प्रोग्रामिंग के फ्यूचर में ये कैसा बिहेव करेगा अपनी माँ के प्रति, इस बात पे डिपेंड करता है कि फर्स्ट पीरियड रिएक्टिविटी के अंदर इसको माँ से अटैच किया गया था या नहीं किया गया था। क्योंकि इस समय क्या होता है बच्चे, स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट के समय क्या होता है कि बच्चा साइको फिजियोलॉजिकली सेंसिटिव होता है। क्या होता है? साइको फिजियोलॉजिकली, फिजियोलॉजिकली सेंसिटिव होता है, साइको फिजियोलॉजिकली सेंसिटिव होता है। कौन? आंसर है वो बच्चा जो कि जुड़ा हुआ है। आई होप आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी बच्चे। इसलिए पहला पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आपने कहा सर आप ये कह रहे हो कि पहला पीरियड एक्टिव होता है, मैंने कहा बिल्कुल फर्स्ट पीरियड बहुत एक्टिव होता है बच्चा। तो सर इसके वाइटल साइन पे क्या फर्क पड़ेगा, इसके पैरामीटर कैसे आएंगे वो बता दीजिए। तो बेटा याद रखिएगा इसके पैरामीटर में क्या आएगा, इस कंडीशन के अंदर पहले पीरियड एक्टिव के अंदर बच्चा टेकीपनिया दिखाता है, बच्चा टेकीपनिया दिखाता है, बच्चा टेकीकार्डिया दिखाता है। क्या दिखाता है? टेकीकार्डिया। और टेकीकार्डिया मंदबुद्धि हो कोई कहे तो भी मत मानना, 180 से ऊपर को टेकीकार्डिया कहते हैं, 160 से ऊपर को टेकीकार्डिया नहीं कहते, 180 से ऊपर हो जाए उसे कहते हैं टेकीकार्डिया। तो बच्चे कितने से ऊपर चली जाएगी? आंसर 180 से ऊपर चली जाएगी। ठीक है बच्चे, आपने कहा ठीक है, हाँ या ना। और इसमें क्या होगा, इसमें रिट्रैक्शन पाया जाएगा, retraction of chest, retraction of chest पाया जाएगा, हल्की सी ग्रंटिंग पाई जाएगी, ये सारी चीजें नॉर्मल पाई जाएंगी, इसमें कोई प्रकार का किसी प्रकार का कोई इश्यू नहीं है, ये सारी फाइंडिंग नॉर्मल होती हैं। ये सारी फाइंडिंग कैसे होती है? नॉर्मल होती है। क्या सबको समझ में आया बच्चे? क्या सबको पहला पीरियड ऑफ रिएक्टिविटी समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया तो फिर वेट किस बात का है, सब लोग फटाफट से लाइक जरूर करिएगा, और जो लाइक नहीं कर रहा वो प्री और मेन से अगली बार के लिए भी दूर होता जा रहा है, तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि मेन और प्री एक गुजरा है, अगला फिर आएगा, अप्रैल में फिर है, कुंभ का मेला तो है नहीं कि 12 साल में आएगा, इसलिए अपने सीट को सिक्योर करिए और चैनल के प्रति अपनी वफादारी जरूर दिखाइए। ठीक है, चलो मेरा फ़ोन आ रहा है, नहीं मेरा फ़ोन नहीं आ रहा, हाँ आ रहा होगा तो किसका फ़ोन आ रहा है, नहीं आ रहा रे, तन्ने बड़ी फिक्र है, मैंने फ़ोन आ रहा ए बेरे।
ठीक है बच्चे, चलो चलो अगली क्लास। आ, ये क्या है, ये कंगारू मदर केयर के बारे में बात कर रहा है। मैंने कहा ये है कंगारू मदर केयर। आप ये देखिए कि माँ ने बच्चे को अपनी छाती से जो लगा के रखा हुआ है चेस्ट के बीच में, इसे केएमसी कहते हैं। और याद रखिएगा कैप पहनाना मत भूलना और पैर में सॉक्स और यहाँ डाइपर पहनाना मत भूलना, आप ध्यान में रखिएगा। क्या इतनी सी बातें आपको समझ आई बच्चे? बिल्कुल आ रही होंगी। मैंने कहा चलो ठीक है, ये भी याद रहेगा। और बताओ सर और क्या है? मैंने कहा अगला है सेक, अगला का पीरियड ऑफ इनएक्टिविटी। कौन सा है? Period of inactivity. आपने कहा ठीक है, सेकंड बताओ, पीरियड ऑफ, पीरियड ऑफ इनएक्टिविटी लिख लीजिएगा कॉपी में। आपने कहा पीरियड ऑफ इनएक्टिविटी बताइए कैसा होता है। सुनिए, ये टोटल समय कितने का होता है बच्चे? दो से तीन घंटे का समय होता है। पहला कितना था? तीस से साठ मिनट का था गुरुजी, पहला वाला, ठीक है। इसमें बच्चा क्या होता है, इसमें जो न्यूबॉर्न होता है वो लेस इंटरेस्टेड हो जाता है, इसको कोई खास फर्क नहीं पड़ता, ये किसी में कोई इंटरेस्ट नहीं लेता, तो इसका इंटरेस्ट थोड़ा कम होता जाता है, एक्सटर्नल स्टिमुलाई को रेस्पॉन्स करना नहीं करता। और इसके बाद ये होता है स्लीप, ये सो जाता है, नींद आ जाती है इस बच्चे को बढ़िया वाली। और इसकी जो नींद है वो कैसी होती है, फ्यू मिनट से, कुछ मिनट से लेके फ्यू मिनट्स टू आवर, कुछ घंटे तक का इसका नींद हो सकता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको सोने दीजिए। और ड्यूरिंग ये नींद जो है वो गहरी नींद में सोएगा, ऐसी गहरी नींद कि इसको उठाना भी मुश्किल हो जाएगा, फीडिंग कराना भी मुश्किल हो जाएगा। तो कृपया करके फीडिंग एक घंटे में करा दीजिएगा, क्योंकि अगर ये लड़, ये लड़ गया ना तो कुंभकर्ण है फिर ये, ये याद रखना तो ये उठेगा, फिर इसको अराउज करना मुश्किल हो जाएगा, हाँ या ना, और फिर इसको फीडिंग कराना भी मुश्किल हो जाएगा। इसलिए जो भी काम करना है दूध पिलाने वाला वो आप कर लीजिए। कब? आंसर है फर्स्ट पीरियड ऑफ एक्टिविटी के अंदर। इसके अंदर बताइए सर हार्ट रेट कैसी हो जाएगी? हार्ट रेट हो जाएगी नॉर्मल। सर रेस्पिरेशन रेट कैसी हो जाएगी? वो भी क्या हो जाएगी? नॉर्मल। क्या मेरे प्यारे बच्चों आपको इतना ज्ञान जो दे रहा हूँ क्या समझ में आ रहा है बच्चे? बिल्कुल। गौरव सर का स्वागत है हम सब की तरफ से, पूरे बच्चों की तरफ से और बच्चों को पढ़ाने वाले गुरुजी की तरफ से। बड़े गुरुजी को बहुत बहुत स्वागत जीनोमिक के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे बड़े भाई जी आए हैं, स्वागत करिएगा जरा। समझ आ गया बच्चे?
ठीक है बेटा, चलो अब आपने कहा ठीक है। और बताओ सर, थर्ड है बच्चे, थर्ड कौन सा है? सेकंड पीरियड। थर्ड कौन सा है? Second period of the reactivity. ये है second period, second period of reactivity. पहला था, फिर बीच में इनएक्टिव हो गया, फिर वापस से एक्टिव। अब ये कब होता है? चार से छह घंटे, फोर टू सिक्स आवर्स के बीच में होता है। आफ्टर बर्थ, आफ्टर बर्थ जन्म के चार से छह घंटे के बीच में होता है। कौन? सेकंड पीरियड ऑफ एक्टिविटी। ये सर बताओ इसका कितना टोटल ड्यूरेशन होता है? ये टेन मिनट से लेके और फ्यू आवर्स, कुछ घंटे तक का चलता है ये। कौन सा? पीरियड नंबर थर्ड। ठीक है बच्चे, मैंने कहा बताओ हार्ट रेट थोड़ी सी बढ़ेगी, रेस्पिरेशन थोड़ा सा बढ़ेगा, ज्यादा हो जाएगा? ज्यादा नहीं होगा, रहेगा नॉर्मल में, होगा increase heart rate and respiration rate, but in normal range, but normal range में होता है। रेंज कैसी होती है? रेंज नॉर्मल होती है, थोड़ा बढ़ जाता है, रेंज नॉर्मल रहती है। मेरे प्यारे मुन्नो, मेरे प्यारे बच्चों, क्या इतनी सी बात समझ में आई? बिल्कुल आ गई होगी। ट्विंकल तेरा हुआ क्या नहीं हुआ? ट्विंकल, ट्विंकल क्या स्कोर है तेरा बेटा? ए ट्विंकल तेरा तो हो गया होगा बच्चे, बिल्कुल समझ आया बेटा। चल सबने कॉपी में लिख लिया? सबने कॉपी में लिख लिया ना? नोट्स बना लेना, मैं फिर कह रहा हूं बाद में पछताने के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। चलो the next question on screen fast. अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा। नर्सिंग विल्ला सर पीडिया क्लास, पीडिया मैं नहीं खोलूं। जिस दिन मैंने पीडिया क्लास ली थी ना, I prepare that class for the मतलब कंटिन्यू बीस बाईस दिन की मेहनत के बाद मैंने वो क्लास तैयार करी थी। और हुआ क्या, तुमने सोचा आराम से देख लेंगे, पढ़ाई तो रहा है, बारह घंटे मैंने गला फाड़ा। उसके बाद आप लोगों ने क्या किया, आराम से देखी, बाद में देख लेंगे, बाद में देख लेंगे, काम कर रहे हैं, डेट पे जा रहे हैं, ड्यूटी जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट है तुम्हारे लिए, समय कहाँ है तुम्हारे पास? तो मेरे पास भी समय नहीं था, फिर मैंने प्राइवेट कर दी। यही तो प्रॉब्लम है मेरे साथ।
ट्विंकल बेटा तेरा हो जाएगा, तू तेरा माइंड सेट सही कर ले पहले, तू परेशान ज़्यादा रहता है। थोड़ा टी, थोड़ा टीचर को पहचानो, टीचर की वैल्यू को पहचानो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कंटेंट पे ध्यान दो, टीचरों पे नहीं, कंटेंट पे ध्यान दे बेटा। आप ये देखो कि क्या पढ़ना है, कौन क्या पढ़ा रहा है, कितना इंपॉर्टेंट पढ़ा रहा है। मैं जानता हूं तुम हार्ड वर्क करो, तुम्हारा नहीं हुआ ना तो इसमें एक प्रॉब्लम यह कि शायद तुमसे ये डिसाइड नहीं हो पाया कौन सा सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, कौन सा सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है ट्विंकल, तो नेक्स्ट टाइम बेटा सब्जेक्ट के हिसाब से पढ़ाई करना, ठीक है, हो जाएगा सिलेक्शन। युवराज शर्मा बेटा गॉड ब्लेस यू। पीडिया की क्लास जिसने मैराथन देखी ना, मैराथन, उसका 2023 का जून वाला कोई एग्जाम और 2023 का सितंबर वाला एग्जाम, मैं कह रहा हूँ ना शानदार गया है। जिसने वो क्लास देख रखी है ना, जिसने वो क्लास देख रखी है वो कैसा गया है, शानदार। फायदा मिला उनको जिन्होंने बेचारों ने रात को 2 बजे तक, जिन्होंने रात को 11 बजे तक, सुबह 11 से उस क्लास को देखा, फायदा मिलना चाहिए ना। आज वो कमेंट बॉक्स में पता क्या लिख रहे हैं, सर 98 बनी है धन्यवाद, 97 बनी है धन्यवाद। और जिन्होंने नहीं देखी वो अपने अलग आत्मा को कोस रहे हैं। यही बात है बस। किसको गॉड ब्लेस यू नहीं बोल पाया? सोनिया सिंह बेटा गॉड ब्लेस यू, भगवान भला करे। केएमसी का कट ऑफ वेट, केएमसी का कट ऑफ वेट होता है 2 केजी। गॉड ब्लेस यू बच्चे।
Kamlesh Sharma God bless you बच्चे। सपना गॉड ब्लेस you. महादेव भक्त बेटा God bless you. Rahul Rathore God bless you बच्चे। तो बेटा फल मिल गया है ना दो बजे तक जागने का बच्चे। आंसर बता बेटा, आंसर फटाफट, आंसर क्या है? सब बच्चे आंसर करो। सर गुप्ता खान बेटा जीती रहो, जल्दी बेटा आंसर बताओ सारे लोग फटाफट answer. Thalassemia can be differentiate by from the iron deficiency anaemia. मेरी बात को बहुत ध्यान सुन बेटा, सुन। एमसीवी होता है mean corpuscular volume, mean corpuscular volume. MCH होता है मीन कार्पस्कुलर हीमोग्लोबिन। बेटा ध्यान सुनना, iron deficiency anaemia and thalassemia, इन दोनों के अंदर एक चीज होती है, ये माइक्रोसाइटिक होते हैं और हाइपोक्रोमिक होते हैं। ये दोनों एनीमिया कैसे होते हैं? माइक्रोसाइटिक और हाइपो। बहुत स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड, मतलब मेरे दिल के करीब वाला क्वेश्चन है ये, मेरे दिल के करीब वाले क्वेश्चन है बच्चे, ध्यान में रखिएगा। आपने कहा ठीक है सर बताइए कैसे है। मैंने कहा माइक्रोसाइटिक हाइपोक्रोमिक होता है, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया होता है, थैलेसीमिया होता है, इस बात का ख्याल रखिएगा। दोनों के अंदर सेल का साइज छोटा होगा और सेल के अंदर हीमोग्लोबिन कम होगा। तो एक बात तो कन्फर्म है कि दोनों के अंदर एमसीवी कम होता है और एमसीएचसी कम होता है दोनों के अंदर, यानी एमसीवी और एमसीएचसी दोनों के अंदर कम होता है, चाहे वो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया हो चाहे वो थैलेसीमिया हो। तो इन दोनों के बेस पे तो अंतर नहीं कर सकते कि कौन आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है और कौन थैलेसीमिया है। मेरी बात को ध्यान में रखिएगा बच्चे।
इसके बाद पे तो मैं सेम्स वाले आपके क्वेश्चन चुराते हैं, गॉड ब्लेस यू बच्चे। तो बेटा याद रखिएगा, मैं जो बता रहा हूं कि आपको एक चीज कंफर्म है कि इसके बेस पे तो मैं नहीं बता सकता कि कौन थैलेसीमिया है और कौन आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है। बट एक चीज और ध्यान में रखिएगा, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया के अंदर आरबीसी काउंट कम होता है। इसके अंदर क्या होता है, आरबीसी काउंट कम होता है, जबकि थैलेसीमिया के अंदर आरबीसी काउंट जो होता है वो नॉर्मल होता है। तो आरबीसी काउंट क्या हो गया बच्चे, नॉर्मल। किसके अंदर, थैलेसीमिया के अंदर। अरे हाँ है ना। अब मैं आपसे कहूं कि MCV divide by RBC, MCV divide by RCV, sorry RBC count. अब एक बात बता तू कि दोनों, ये है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया और एमसीवी डिवाइड बाय आरबीसी काउंट, ये है बेटा क्या, ये है थैलेसीमिया। अब एक बात को बहुत ध्यान से समझ तू, एक बात को बहुत ध्यान से समझ जो मैं कह रहा हूं बच्चे, ठीक है बेटा। अब आपने कहा ठीक है बताओ, एक बात को बहुत क्लियर समझ लेना आप कि एमसीवी तो माना यहां भी वो एक है और माना यहां भी एक है, दोनों में एमसी बराबर है, पर यहां आरबीसी काउंट क्या है, ज्यादा है, यहां आरबीसी काउंट क्या है, कम है, यहां आरबीसी काउंट क्या है, कम, और यहां आरबीसी काउंट कैसी है, नॉर्मल। तो अब मुझे बताओ किसकी वैल्यू ज्यादा आएगी, किसकी वैल्यू ज्यादा आएगी, कम का भाग लगाऊंगा ज्यादा में तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, ज्यादा, और इसकी वैल्यू क्या आएगी, कम। तो बेटा अगर एमसीबी डिवाइड बाय आरबीसी कम आ रहा है तो थैलेसीमिया है, और एमसीबी डिवाइड बाय आरबीसी ज्यादा आ रहा है तो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है। अब मुझे ये बता दो किसी को समझ में नहीं आया या आया है, किस किस को नहीं आया मुझे बता दो, मैं दोबारा समझा दूंगा। नया क्वेश्चन है, भाई के लेवल का क्वेश्चन है, इससे पहले मेरी गारंटी है यूट्यूब के मैंने कभी देखा होगा ऐसा क्वेश्चन, और एक चैलेंज है। अब आज के बाद देखोगे भी तो भाई की आंखों के देखोगे। जयतराम गोदरा, गॉड ब्लेस यू बच्चे। क्या मेरी इतनी सी बात सबको समझ आई बच्चे? क्या सबको समझ में आया बच्चे? रिपीट कर दो पूनम बेटा, मेरी बात सुन, वापस सुनो। एमसीवी दोनों देखो, एमसीवी एक एग्जांपल समझ ले, एग्जांपल दे रहा हूं। एमसीवी 50 है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया की, और एमसीवी 50 है, एग्जांपल है थैलेसीमिया की। तो थैलेसीमिया की एमसीवी भी कितनी है, 50, और आयरन डेफिशिएंसी की एमसीवी कितनी है, 50।
आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में आरबीसी काउंट कम होता है, तो आरबीसी काउंट मान लो, आरबीसी काउंट मान लो 100 होता है, नॉर्मल, नॉर्मल आरबीसी काउंट होता है 100। तो बेटा एक बात बताओ, आरबीसी काउंट कम किसमें होता है? आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में तो 100 से कम होगा ना, मान लो वो क्या हो गया 75। पर थैलेसीमिया के अंदर आयरन, सॉरी थैलेसीमिया के अंदर आरबीसी काउंट नॉर्मल रहता है, तो ये कितना रहेगा? 100। अब आप समझो, ये आया 2/3 और ये कितना आया 1/2, तो ये आ गया 50% और ये कितना आया, ये आया, ये आया कितना बच्चे, आंसर है 66%। अब बताओ एमसीवी डिवाइड बाय आरबीसी किसमें ज्यादा आएगा, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया में कि थैलेसीमिया में? अब तो बताओ यार, यार मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, तुम लोग मजे ही नहीं ले रहे हो। और रिपीट कर दो, ओ प्रभु हे भगवान उठा ले, मुझे नहीं रे इसको, मैं क्या करूंगा, मैं तो पढ़ा रहा हूं, इसको उठा ले भाई जिसको समझ में नहीं आ रहा तीन बार बोलने के बाद भी। इतना तो समझा दिया। एमसीवी दोनों में कम होती है और आरबीसी आयरन डेफिशिएंसी, आरबीसी सिर्फ आयरन डेफिशिएंसी में एनीमिया में कम होती है, ये ज्यादा नहीं होती भाई आरबीसी। आ गया कि नहीं आया? आया कि नहीं आया? जल्दी बोलो। आया? आएगा क्यों नहीं भाई, भाई के बच्चे हो। चले आगे, चलो आंसर क्या जाएगा? आंसर गया सी। अगला क्वेश्चन आपके सामने बेटा स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें। The next question on screen, fast पढ़िएगा और आंसर करिएगा बच्चे, जल्दी फास्ट इमीडिएट, बिना रुके। जेतराम भी लेता है, लेते रहो ना, जेतराम क्वालिफाई हो गया प्री के लिए यार, तुम्हें अपनी पड़ रही है।
Ishwarya genius sir, God bless you बच्चे, भाई का प्यार है आप लोगों के लिए। एग्जाम्पल तो भाई के टॉप क्लास, मैं, मैं फेमस ही मेरा एग्जाम्पल के लिए हूँ। मैं साइंस इतनी इजी कर दूंगा कि तुम्हें टिप्स पे याद हो जाएगी, तुम टेंशन मत लो। साइंस बहुत इजी कर देंगे भाई। मैं किताब का ज्ञान, किताब में तो किताब ही बहुत लिखी हुई है, किताब नहीं पढ़ाता भाई आपका, भाई किताब को अपनी भाषा में पढ़ाता है। चलो बहुत अच्छी बात। क्या कह रहा है बच्चे, गॉड गिफ्टेड प्रभु एग्जाम्पल के मामले में <laughs> राहुल सिंह, जीते रहो बच्चे। सिमरन डागर, जीते रहो बच्चे, बहुत अच्छी बात। कमेंट आ रहे हैं, बी आ गया, बी आ गया, बी आ गया, बी बी बी। ललित ने कहा बी है, दीप का भी बी है, मंजू का भी डी है, अंकित का डी है, बहुत अच्छी बात, डी भी है, सुरेश का बी है, राज का डी है, कृष्णा का सी है, पुष्पा बाबू का बी है, मुकेश गोयल का सी है, पिंकी का बी है, रजिस्टर्ड नर्स का डी है, बुली का सी है, कृष्णा का सी है, अर्शी का बी है, रितु का सी है, दीप शिखा चौरसिया का डी है, और प्रकाश का पता नहीं क्या था, रील से निकल गई, देख नहीं पाया प्रकाश को मैं। और सपना जांगिड़ का सी है, कृष्ण का भी, अरे बहुत बढ़िया। चलो ईश्वर कृपा है, आगे देखते हैं, राधा रानी कृपा है। चलो, ए न्यूबॉर्न गर्ल, एक लड़की पैदा हुई है, हर फादर एक्सप्रेस कंसर्न, उसके पिताजी को टेंशन हो रही, परी घर में पैदा हुई है तो परी की टेंशन तो होती है, समझ में आ रहा है। और देखो लड़कियां पैदा होती है तो दुख नहीं मनाना चाहिए, लड़कियां पैदा होती तो उतना ही सुख मनाना चाहिए जितना कि लड़के पैदा होने पे मनाया जाता है। इस बात का ख्याल रखिएगा आप, लड़कियां कम नहीं होती किसी से, पर क्या है कि देश ऐसा है जिस तरफ से देश जा रहा है ना, वहां मान के चलिए कि लड़के की चाह डे बाई डे बढ़ती जा रही है। और भारत में तो पूछो ही मत लड़के की चाह कहाँ से कहाँ पहुंच गई है। और पूरे दिन लड़के की उम्मीद में बैठे रहते हैं कि भाई इस बार लड़का दे दे, इस बार लड़का दे दे, इस बार लड़का दे दे, कहाँ से दे दे भाई लड़का, लड़का कोई टेस्ट ट्यूब में बन के आएगा क्या? फिर भी, फिर भी पूरे दिन मांगते रहते हैं लड़का दे दो, लड़का, पता लड़का पता नहीं कहाँ लेके जाने वाला है कि शायद ये वो घर का चिराग है जो घर में ही आग लगाएगा। नहीं, हाँ चिराग ही तो आग लगाते हैं, बिल्कुल लड़का ही तो आग लगाता है घर वालों को, मतलब माता पिता की चिता को लड़का ही तो आग लगाता है, इसलिए उसको चिराग कहते हैं क्या? हाँ इसलिए चिराग कहते हैं उसको। और बेचारी बेटियां जिन्हें कोई अपनी मन्नतों में नहीं मांगता, फिर भी देखो कितनी सेवाएं करती हैं माँ बाप की। समझ में आ रहा है ना?
कहते हैं ना, एक शेर है इसके पीछे, भला ये कौन से मुंह से, भला ये कौन से मुंह से खुदा से मांगते हैं, भला ये कौन से मुंह से खुदा से मांगते हैं, दुहाई है कि लुटेरे खुदा से मांगते हैं, दुहाई है कि लुटेरे खुदा से मांगते हैं। हमारी बेटियों का सब्र देख ले दुनिया, हमारी बेटियों का सब्र देख ले दुनिया, हम उनके सामने बेटे खुदा से मांगते हैं। बेटी पास में बैठी रहती है, हम कहते हैं भगवान एक लड़का दे दे, भगवान एक लड़का दे दे। उस बेटी पे क्या बीतती होगी जो देखती होगी कि ये पूरे दिन लड़का मांगता रहता है, फिर मैं काहे पैदा हुई बे। समझ आ रहा है बच्चे? चलो क्वेश्चन पढ़ लो फटाफट अब। चलो भाई के शेर, भाई उर्दू में बात करता है बे, तुमको लप्पू जप्पू वो शायरी सुन रहे हो भाई से, उर्दू टोटल। भाई की शायरी की भी क्लास होती है भाई, क्लास। तो newborn girl father concern that newborn does not have good control of her hand and arm. It is important for father to realise certain neurological pattern and characteristic of newborn. इसने कहा क्या कहना चाह रहा है वो देखिए बच्चे। बच्चे सब बी कह रहे हैं, मैं अगर बी पढ़ लेता हूँ। बी में क्या है, purposeless uncoordinated movement of arm indicate neurological dysfunction. इसने कहा इसलिए इसको दिक्कत आ रही है कि इसको क्या है ना, न्यूरोलॉजिकल डिसफंक्शन है। ओके, तो ये गलत है। काहे गलत कैसे हम बता रहे हैं, रुक जाओ। न्यूबॉर्न बच्चा है, ये क्या कर रहा है देखो, ये है ना मेरी बात फीलिंग के साथ देखिएगा, आंसर समझ में आ जाएगा। आपने कहा क्या है, बच्चा होता है ऐसे, कहाँ, एमनियोटिक फ्लूइड में ऐसे होता है, पूरे चारों तरफ क्या होता है, एमनियोटिक फ्लूइड होता है। तो बच्चे के हाथ जब पानी में होते हैं तो हाथ यूं तैरते रहते हैं, ऐसे ऐसे करके, सर भी ऐसे ऐसे होता रहता है। तो बच्चा ऐसे ऐसे तैरता रहता है एमनियोटिक फ्लूइड में। अगर तुम्हें तुम्हारी लाश को मैं पानी में डाल दूं तो तुम भी ऐसे ऐसे तैरते फिरोगे यूं यूं करके। तो बच्चे को अपना हाथ का वजन वेट बियर करने के लिए ताकत नहीं लगानी पड़ती, ताकत नहीं लगानी पड़ती। क्यों? क्योंकि हाथ को सपोर्ट दे रहा है कौन, पानी। तो वाटर जो है वो हाथ को सपोर्ट दे रहा है।
समझ में आ रहा है? तो पानी जो हाथ को सपोर्ट दे रहा है, अगर वो जब तक अंदर था तो हाथ ऐसे फ्लोट होते रहते थे, फ्लोटिंग होती रहती थी हाथों की, क्योंकि पानी भरा हुआ था। अगर बच्चा पैदा हो गया तो बच्चा एमनियोटिक फ्लूइड के बाहर आ गया, और जब वो बाहर आ गया तो अब इसके हाथ को सपोर्ट देने के लिए कोई पानी नहीं है, तो इसको वही आदत है कि हाथ यूं जाएगा नीचे और फिर उसको होश आएगा कि हाथ को सपोर्ट नहीं मिल रहा है, तो हाथ नीचे जाएगा, फिर ये हाथ उठाएगा, फिर हाथ नीचे जाएगा, फिर ये हाथ उठाएगा। तो ये जो जर्की मूवमेंट आ रहे हैं ये नॉर्मल आ रहे हैं, ये नॉर्मल आ रहे हैं, इसको हाइपोग्लाइसेमिया नहीं है, न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम नहीं है। दोनों हाथ अगर एक साथ रेस्पॉन्स दिखा रहे हैं, इट्स नॉर्मल। समझ आया कि दोबारा बोलूं? आया कि नहीं आया बे? आया कि नहीं आया? जल्दी बोलो, आया ना समझ में? इसलिए, इसलिए मैं कह रहा हूं आपसे कि हाथों को सपोर्ट देने के लिए कोई लिक्विड नहीं रहा, तो आप बच्चे को आदत वही पड़ी है कि मेरे हाथ तो नीचे गिरेंगे ही नहीं। क्यों नहीं गिरेंगे? क्योंकि मेरे हाथ तो पानी में रहते हैं। पर अब पानी नहीं है, अब तो हाथ नीचे गिरेगा। अगर तूने नहीं संभाला हाथ तो हाथ कहां गिरेगा? नीचे। तो बच्चे का हाथ बार बार नीचे गिरता है और बच्चा बार बार हाथों को संभालता है, बच्चा बार बार हाथों को नीचे गिरता है और बच्चा बार बार हाथों को संभालता है। इसलिए बिल्कुल प्रियंका, बायोन्स फोर्स, फ्लोटिंग फोर्स कहते हैं इसको, जो एमनियोटिक फ्लूइड में लगता है, इसलिए मार डाला। समझ आया बच्चे? जब से आपकी क्लास स्टार्ट की है ना, बड़े क्वेश्चन का इंटरेस्ट के साथ पकड़े एलिमिनेशन करती हूँ, अगले ही चेंज देखा है खुद में। बहुत बच्चे बच्चे चेंज, ईश्वर करे सब बढ़िया होगा। ये रेशनल तो पहली बार बेटा, पहली बार ही सुनोगे, राम चौधरी भाई के पास आए हो तुम, समझ में आया? तो बेटा ये वाला बात तो गलत है कि न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर नहीं है। फ्लोटिंग फोर्स, कैमरामैन फोकस करो, करो फोकस, ठीक है। Mild hypotonia expected in upper extremity, ये कह रहा है कि हाथ है ना इसलिए गिर रहा है कि हम बच्चा जब पैदा होता है तो थोड़ा सा हाइपोटोनिया होता है। ना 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 ना, बच्चा जब पैदा होता है तो हाइपरटोनिया होता है, क्योंकि हाथ ऐसे रहते हैं, हाथ ऐसे होते हैं, और ऐसे हाथ है ना हाइपोटोनिया में नहीं हाइपरटोनिया में होते हैं। फ्लेक्शन होता है हाथों का, तो हाइपोटोनिया मत बोल देना। नॉर्मल न्यूबॉर्न हाइपरटोनिया होता है, हाइपोटोनिया नहीं होता। तो जिनका आंसर ए है उनके साथ भी मुझे बहुत ज्यादा सहानुभूति है। बिल्कुल सबसे पहले अपने को घबराना नहीं है, सबसे पहले अपने को घबराना बिल्कुल नहीं है। समझ में आया? तो अब बच्चे हाइपोटोनिया नहीं होता, हाइपरटोनिया होता है।
क्या दो बात समझ में आई? मैंने कहा ठीक है sir. Asymmetrical movement of extremities not unusual and will disappear maturation of the central nervous system. ये कह रहा है कि असिमेट्रिकल एक्सट्रीमिटीज का पाया जाना नॉट अनयूजुअल, नॉट अनयूजुअल, अंग्रेजी का बड़े से बड़ा ज्ञाता यहां आके फैल जाएगा। नॉट अनयूजुअल का मतलब होता है यूजुअल, वो बुरा नहीं है, वो अच्छा है। इसका मतलब क्या है? वो अच्छा है, वो बुरा नहीं है, वो अच्छा है। नॉट अनयूजुअल यानी यूजुअल है। ए डॉक्टर साहब, तो ये कह रहा है कि एक हाथ नीचे गिरे, एक नॉर्मल रहे, ये नॉर्मल होता है। नहीं नहीं नहीं, अगर हाथ गिरेंगे तो दोनों गिरेंगे, एक गिर रहा है तो फिर ये प्रॉब्लम है, फिर ये यूजुअल नहीं है, अनयूजुअल है। तो आंसर बेटा ये भी गलत है। अब बताओ, आपको पढ़ाया था ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में कि ये है बच्चा, बच्चा ढंग से बनाते हैं यार, बहुत दिन से बच्चा बनाया भी नहीं है, मतलब ऐसे ये है बच्चा और ये है ऐसे, ये इसकी गर्दन, और गर्दन थोड़ी और लंबी हो गई, छाती, छाती से पैर निकल गए दो, जेंडर का पता नहीं तो मैं बना नहीं रहा, ठीक है बच्चे। अब देखें, अब आपने क्या बताइए जरा, अब याद रखिएगा कि एक तो होती है खोपड़ी, इसे कहते हैं सिफेलो, और एक होता है पिछवाड़ा जहां बैठते हो उसे कहते हैं कॉडल। मैंने कहा ये भी सही है, एक होता है सिफेलो और एक होता है कॉडल। हाय रे इंग्लिश, <laughs> सत्यानाश हो तेरा। <laughs> पुतला लग रहा है, काय का पुतला लग रहा है बे यारू, कितना तो क्यूट है, चेहरे की स्माइल देख इसकी तू, तुझे अपना आप दिख रहा। ठीक है बच्चे। <laughs> याद रखिएगा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का डायरेक्शन हमेशा सिफेलो कॉडल होता है। पहले वो चीजें डेवलप होती हैं जो ऊपर की तरफ होती हैं, फिर वो चीजें डेवलप होती हैं जो नीचे की तरफ होती हैं।
आप कह रहे हो हाँ कह तो सही रहा है ये, पहली चीजें वही डेवलप होती हैं जो ऊपर की तरफ है, नीचे की चीजें तो बाद में डेवलप होती हैं। अरे मैं इतना डीप सोचने को नहीं कह रहा तुम लोगों को, मैं ये कह रहा हूं कि ऊपर की चीजें जो हैं वो जल्दी डेवलप होती हैं, नीचे की जो चीजें हैं वो लेट डेवलप होती हैं। एग्जाम्पल बताइए जरा। मैंने कहा मैं एग्जाम्पल बता रहा हूं, तुम पहले सुन तो लो, तुम पहले मतलब भावुक हो जाते हो। नेक होल्डिंग, मैंने कहा हाँ नेक होल्डिंग होती तो है। कब होती है डॉक्टर साहब? मैंने कहा तीन महीने में होती है नेक होल्डिंग। अच्छा अच्छा अच्छा, और सर बच्चा चलता कब है, बच्चा बैठता कब है? सिट। मैंने कहा बिना सपोर्ट के? मैंने कहा आठ महीने पे। अच्छा अच्छा, सर चलता कब है? मैंने कहा चलता है, मैंने कहा वो चलता है बारह महीने पे। अच्छा अच्छा अच्छा, तो एक बात बता दो, पहले नेक होल्डिंग होती है, पहले बैठता है कि पहले चलता है? तो बेटा कॉमन सी बात है, पहले नेक होल्डिंग होगी, फिर बच्चा बैठेगा और फिर बच्चा चलेगा। तो यानी डेवलपमेंट ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, डेवलपमेंट ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है। पहले वो चीजें डेवलप होती हैं जो ऊपर की तरफ हैं, फिर वो चीज डेवलप होती हैं जो नीचे की तरफ हैं। एग्जाम्पल के लिए तुमने तालियां नहीं बजाई भाई के लिए, मैं कह रहा हूं बहुत बढ़िया एग्जाम्पल दिया, मैं इतने बेहतरीन एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, तुम समझ ही नहीं रहे हो फीलिंग को। तो बच्चे पहले कौन सी चीजें डेवलप होती हैं जो ऊपर की तरफ हैं, फिर वो चीजें डेवलप होती हैं जो नीचे की तरफ हैं। क्या इतनी सी बात आपको समझ में आ गई? बिल्कुल आ गई कि भाई समझाएगा तो समझ में जरूर आएगा। मैंने कहा और बताओ। अगला होता है प्रॉक्सिमो डिस्टल। ये है प्रॉक्सिमल और ये है डिस्टल, यानी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का डायरेक्शन होता है। Ajay Kumar Tanwar, God bless you बच्चे। क्या कह रहा है बच्चे, यही तो, यही तो मेघनाथ लग रहा है, मेघनाथ। चलो आपका ठीक है बच्चे, चलो अब आपने कहा क्या कंडीशन है। अब होता है प्रॉक्सिमल डिस्टल, पहले वो चीजें डेवलप होती हैं, पहले वो चीजें डेवलप होती हैं जो सेंटर की तरफ होती हैं, फिर वो चीजें डेवलप होती हैं जो दूर की तरफ होती हैं। पहले सेंटर फिर दूर, पहले सेंटर फिर दूर। बोला एग्जाम्पल बताओ, ले एग्जाम्पल। पहले बच्चा हाथ उठाना सीखता है कि पेन पकड़ना? पहले बच्चा हाथ उठाना सीखेगा या पेन पकड़ना? पहले बच्चा हाथ उठाना सीखता है, पहले ये डेवलप होता है जो बॉडी के पास है, फिर वो डेवलप होता है जो बॉडी के दूर है। तो बेटा पेन पकड़ना बाद में सीखेगा, पहले हाथ उठाना सीखेगा, और हाथ उठाना सीखता है ये है प्रॉक्सिमल, और ये पकड़ना सीखा बाद में ये डिस्टल। तो डेवलपमेंट हमेशा प्रॉक्सिमल पहले होता है और डिस्टल बाद में होता है। बोलो आज के आनंद की जय। क्या इतनी सी बात समझ आई बच्चे?
ठीक है, क्या इतना सा क्लियर हुआ? आंसर है बच्चे दोनों। तो ये मेरा आंसर सही था, आंसर है सी, क्योंकि दोनों डेवलपमेंट होते हैं, पहला है प्रॉक्सिमो डिस्टल और दूसरा है सिफेलोकॉडल। बोलो आज के आनंद की जय। ठीक है बच्चे, आपके हाथ कानून से भी लंबे हैं। <laughs> तू बच के रही हो। ठीक है यार, तुम लोगों को है ना, मुझे लगता है तुम लोगों को है ना मिर्गी आती है, तुम लोग है ना <laughs> जैसे पता क्या करते हो, पढ़ रहे होते सडनली सब पीडिया वाली क्लास, अच्छा अच्छा सर सर सडनली पीडिया वाली क्लास, तुमको नींद में, हाँ राहुल हाँ क्या सब पीडिया वाली क्लास, ऐसे मत करो यार, बाहर आओ, वो नहीं मिलेगी, वो जा चुकी है तुम्हारी जिंदगी से, अब वो किसी और की है, वो क्लास नहीं मिलेगी तुमको, अब भूल जाओ इसे, किसी दूसरी के पास जाओ, वो नहीं मिलेगी अब। कितनी बार कहूं, खुद को संभालो, वो जा चुकी है तुम्हारी लाइफ से, अब नहीं मिलेगी तुम्हें। मिलेगी, इसको बड़ा भरोसा है मिलेगी। पढ़ लो चुपचाप, अभी जो मिल रहा है ये भी नहीं मिलेगा नहीं तो, ठीक है, एक बार मिला दो, हम बस यही काम रह गया है मेरा, तुम्हें मिलाते फिरूं मैं लोगों से। चलो अगला क्वेश्चन पढ़ो। अंजलि जा चुकी है देव, जल्दी करो फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करो। हाँ डाइवोर्स भी तो होता है, हो गया था डाइवोर्स।
फटाफट क्वेश्चन का आंसर दो फटाफट सारे बच्चे, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, ध्यान रखिएगा। Each and every student give the right answer fast. Five year old child presented with the pallor and massive hepatosplenomegaly. पहले मुझे बता दो डिजीज क्या है, जल्दी जल्दी बताओ disease. Following the iron profile, iron profile check करना है मुझे। डिजीज का नाम कमेंट बॉक्स में भर दो, मैं चाहता हूं पहले मुझे डिजीज बता दो। क्या पता तुम डिजीज ही गलत पहचानोगे तो आंसर तो गलत करोगे ही ना। C C C C C C A A A A B B B, बहुत बढ़िया, मैं कह रहा हूं तालियां बजती रहनी चाहिए। मुझे पहले डिजीज बता दूं, अभी ठीक कर देता हूं, तुम डिजीज बताओ मैं आंसर बता दूंगा। जल्दी डिजीज के साथ आंसर जल्दी बताओ सारे बच्चे, कोई रोकेगा नहीं। सिकल सेल क्राइसिस कौन है ये? इसके मुंह पर मुक्का मारना पड़ोसी जो इसके पास में, जो जो कमेंट बॉक्स में इसके ऊपर था ना, इसके मुंह पर मुक्का मारो। किसने बोला सिकल सेल एनीमिया? कौन और कर <laughs> कुछ भी यार तुम लोग। आंसर है आयरन प्रोफाइल चेक करना है, मैसिव हेपेटोस्प्लीनोमेगैली है, आंसर है बीटा थैलेसीमिया। ये डिजीज है बीटा थैलेसीमिया। काय का लिवर चिरोचिच, कौन कह रहा है लिवर चिरोचिच? कहाँ है चिरोचिच? ठीक है, तो आंसर क्या है बेटा? आंसर है बीटा थैलेसीमिया। अब बीटा थैलेसीमिया के हिसाब से फटाफट आंसर दे दो, बीटा थैलेसीमिया के हिसाब से फटाफट आंसर दे दो मुझे, क्या कंडीशन है जल्दी। अब तो आंसर आ गया होगा, अब आप आंसर कर दोगे, मैं जानता हूं, दिमाग लगाना। नेशनल ट्री बंगद, बरगद का पता था पर बरगद को बनियान कहते हैं, नहीं तुझे क्या लगा बनियान पहनने वाली होती है बे? पवन सबको पता है बनियान बरगद होता है, ऐसे तो मत कर यार भाई। अब फटाफट एलिमिनेट करो ऑप्शन को, एलिमिनेट करो, एलिमिनेट करो और ऑप्शन ढूंढो। अब देखो कि लपक के आंसर आ रहे हैं, बिल्कुल हो गया ना आंसर चेंज। ये है बड़ा दिल, बिल्कुल। तो ये कंफर्म मान लीजिए कि आयरन थैलेसीमिया के अंदर कम नहीं होता, तो जहां जहां आयरन कम है वहां वहां ऑप्शन काट दीजिए, ये आंसर जाएगा नहीं। आयरन हो गया नॉर्मल, मैंने कहा ठीक है, फेरेटिन हो गई normal, total iron binding capacity क्या हो गई कम, और ट्रांसफेरिन सेचुरेशन ये है, मैं टीआईबीसी लिख देता हूं, टीआईबीसी इसे कहते हैं total iron बाइंडिंग कैपेसिटी। क्या कहते हैं? Total iron binding capacity. और कौन सा वर्ड आया सर गुरुजी इसमें? टी सेट भी आया है। तो टी सेट क्या है सर? इसे कहते हैं ट्रांसफेरिन सेचुरेशन। क्या कहते हैं बेटा? ट्रांसफेरिन सेचुरेशन कहते हैं इसको। मैंने कहा चलो ये काम भी ठीक है। तो बेटा ये भी कैसा रहेगा? लो, और ये भी कैसा रहेगा? नॉर्मल। आपने कहा ठीक है सर, एक बात बताओ मुझे, ट्रांसफेरिन सेचुरेशन और टीआईबीसी क्या होती है? टीआईबीसी होती है आयरन को पकड़ने की क्षमता, टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी। अब मुझे एक बात बता, तू बहुत सिंपल है, एक तुझे मैं यूं ठीक कर देता हूं, अरे अभी ठीक कर देता हूं, तो, तो मुझे बस जो कह रहा हूं वो सुन ले बेटा, गलती से गलती मत करना इस बात की कि मेरी किसी बात को नज़रअंदाज किया जाए। तो मैंने कहा सर बताओ टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी कैसे देख रहे हैं आप इसकी? तो एक बात को बहुत गंभीरता समझिएगा जो मैं कह रहा हूं। टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी के अंदर बेटा हम क्या करते हैं, अगर मेरे पास आयरन बॉडी में कम होता तो मुझे उसे पकड़ने के लिए अपनी कैपेसिटी बढ़ानी पड़ती। तो मैंने कहा मैं समझा नहीं, एक बॉडी में एक प्रोटीन है, मैंने कहा प्रोटीन है जो बाइंड करती है, मैंने कहा किसको? आयरन को। मैंने कहा अच्छा, अगर बॉडी में आयरन कम है तो इसको पकड़ने के लिए प्रोटीन को क्षमता ज़्यादा बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि कहीं कहीं मिलेगा, तो प्रोटीन को अपनी कैपेसिटी बढ़ानी पड़ेगी अगर आयरन कम है उसको पकड़ने के लिए, और अगर आयरन ज़्यादा है तो बिना मेहनत के अपने आप मिल जाएगी। तो यहाँ प्रोटीन की कैपेसिटी कम होती है। जब बॉडी में आयरन कम होता है तब तो बेटा क्या होगा, तब तो क्या होता है कि प्रोटीन कैपेसिटी बढ़ती है, पर जब आयरन ज़्यादा होता है तो प्रोटीन कैपेसिटी कम होती है। क्या मेरी इतनी सी बात समझ आई बेटा? अब आपने कहा सर ठीक है, मुझे एक बात बता दो, क्या इसमें आयरन, थैलेसीमिया में आयरन कम है या थैलेसीमिया में आयरन ज़्यादा है? अगर थैलेसीमिया में आयरन कम होता तो टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी बढ़ती। हाँ हाँ मैं गर्ल्स बॉयज़ वाला एग्जाम्पल दे दूंगा, पहले सुन लो। तो आपने कहा समझो, मतलब कि अगर आयरन ज़्यादा होता तो अपनी कैपेसिटी बढ़ाने की ज़रूरत नहीं थी, तो प्रोटीन की कैपेसिटी कम होती है जब आयरन ज़्यादा होता है, जब आयरन कम होता है तो कैपेसिटी ज़्यादा होती है, पकड़ने में ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है। अमृत पनवार सर आपकी लास्ट क्लास से बहुत फ़ायदा मिला, गॉड ब्लेस यू बच्चे, मेरी सारी क्लास से फ़ायदा मिला ही है बच्चों को। लास्ट क्लास सौ क्वेश्चन वाली क्लास का फ़ायदा ये था कि टाइम मैनेजमेंट सीख गए और क्वेश्चन एलिमिनेट करना सीख गए, और एक आप एक्सेप्ट वाले क्वेश्चन गलत नहीं करके आए। जिसने मेरी लास्ट क्लास देखी होगी वो एक्सेप्ट वाले सारे क्वेश्चन सही करके आया होगा।
अशोक चौधरी, ठीक है बेटा, तू क्वालिफाई हो गया, बहुत अच्छी बात है। अब तू बता तुझे कौन सा आशीर्वाद दूं, क्वालिफाई करने का कि नहीं करने का, बता जल्दी बता। अगर तुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे ब्लॉक बोलने से तू प्री क्वालिफाई कर रहा है और तू मेन भी कर लेगा, तो बता तुझे कौन सी आशीर्वाद दूं। तू कहेगा वो दे दूंगा, वो जो दूंगा वही होगा सौ परसेंट। क्वालिफाई का कि नॉन क्वालिफाई का? तो ऐसे चैलेंज मत कर भाई का, ठीक है भाई कुछ भी कर सकता है। बच्चे हैं, पेरेंट्स के लिए बच्चे बुरे नहीं होते, तो टीचर के लिए बच्चे कभी बुरे नहीं होते। हो सकता है कभी डांट देता हूँ, दिल पे मत लिया करो। भगवान करे तेरा मेन जल्दी क्वालिफाई हो जाए और तू जल्दी अपनी नौकरी पाए, ठीक है बेटा। चलो समझ आया बच्चे? ठीक है बच्चे। तो अब बात क्या है और अगला क्या है, टोटल क्या है, ट्रांसफेरिन सैचुरेशन। अगला था ट्रांसफेरिन सैचुरेशन, क्या था? Transferrin saturation. और ट्रांसफेरिन सैचुरेशन में क्या होता है, एक प्रोटीन होती है ट्रांसफेरिन, जिसकी सरफेस पे चिपका होता है आयरन, जिसकी सरफेस पे क्या चिपका होता है आयरन। बेटा याद रखना, अगर ज़्यादा आयरन है तो उसकी पूरी सरफेस पे चिपका होगा, अगर ये आयरन पूरी सरफेस पे चिपका होगा तो इसका सैचुरेशन बढ़ेगा, इसका सैचुरेशन क्या हो जाएगा ज़्यादा। पर अगर इसका आयरन कम है तो सैचुरेशन क्या होगा कम, क्योंकि कम सरफेस पे चिपका होगा। समझ आ रहा है बेटा जो मैं कह रहा हूँ? तो एक बात का ख्याल रखिएगा कि ट्रांसफेरिन सैचुरेशन नॉर्मल कितना होता है, आंसर है पच्चीस परसेंट होता है नॉर्मल, और अगर ये लेस देन सोलह परसेंट होता है तो इसका मतलब इसमें आयरन डेफिशिएंसी है। तो एक बात बताओ, क्या इसमें आयरन की कमी है? नहीं है। तो ट्रांसफेरिन सैचुरेशन बढ़ेगा, नॉर्मल रहेगा या कम होगा? आंसर है बेटा ट्रांसफेरिन सैचुरेशन क्या रहेगा, नॉर्मल, क्योंकि आयरन की कमी नहीं है। आंसर जाएगा बी। आई होप आपको मेरी बातें समझ में आ रही होंगी, रेशनल के साथ बता रहा हूं, कोशिश करिएगा कि आप समझ में आए। क्या हुआ, क्या हुआ गहलोत को? गहलोत बेटा पढ़ ले, अशोक गहलोत, मगर वो खुश हुआ, परेशान मत कर, बाकी बच्चे परेशान हो रहे हैं, ठीक है बेटा, ठीक है। ए विनीता, लेस देन सोलह एबनॉर्मल होता है क्या विनीता? ठीक है, समझा बच्चे? चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने बेटा स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें। T I B C sir iron normal है तो प्रोटीन को क्षमता बढ़ाने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना, आराम से मिल जाएगा, तो क्यों क्षमता बढ़ाएगा। बेबी इज सर्कमसिज्ड, बेबी का काट दिया। Immediately post operative care include, बताओ तुरंत बाद में क्या करना चाहिए, बोलो जरा आज के आनंद की जय। बोला फटाफट कमेंट बॉक्स में लोगों ने भर दिए C. Excellent C C sir, growth chart एक बार क्वेश्चन आते हैं प्लीज करवा दीजिए। करवा देंगे ग्रोथ चार्ट, क्या कृष्णा महिला है, दिल छोटा करने वाली बात कर रही है, ले तू मेन से पहले ग्रोथ चार्ट ले ले, तो टेंशन मत ले। भाई के दरबार में कोई खाली हाथ गया है क्या? तुम्हारे सिलेक्शन के लिए रात भर जगना पड़ेगा तो जग जाएंगे, टेंशन नहीं है। पर ऐसा मत करना सिलेक्शन होके बोलो कौन पीड़िया वाला बे, बेटा पाप लगेगा पाप, समझ में आए? मन में फर्क ना पड़ता क्योंकि मेरे पास अगले, अगले, अगला स्लॉट आ जाएगा पढ़ने वालों का, तुम्हारे साथ क्या होगा। So always be faithful, I do my best and you always faithful for your teacher. समझ आया बच्चे? बिल्कुल। बेबी सरकमसिस ने कहा अप्लाई ये लूज डायपर, बोला लूज डायपर पहना दो। लूज ना पहनाते, टाइट पहनाते, लूज में ब्लीडिंग की संभावना ज्यादा हो जाती, कस के पहनाते हैं, नहीं तो लूज में रोकने वाला नहीं होता, क्योंकि ब्रेसर से कंप्रेशन से ब्लीडिंग बंद होती है। तो बेटा ब्लीडिंग कंप्रेशन से बंद होती है और तू कंप्रेशन नहीं कर रहा तो ब्लीडिंग के चांस बढ़ेंगे। तो हाँ, तो हल्का कच्छा मत पहना दियो, कोई ना वो वाला कच्छा मत, मत पहना देना जो पटाखा होता है, नाड़ा बांधना पड़ता है घर वाले पहनते, वैसा कच्छा मत पहना देना, लूज एकदम कस के पहनाना, टाइट वाला। समझ आ रहा है बच्चे? सर हम हमेशा आपके रहेंगे, हम साथ साथ हैं। इतनी एनर्जी कहाँ से लाते हो सर? ये तुम लोगों का प्यार है बे, ऐसे आ जाती। ये तो तब है जब मैं सात बजे से ड्यूटी पे गया हूँ, अभी तक मैं बाहर ही हूँ, अभी तक बाहर ही हूँ। ये एनर्जी तो तब है, ठीक है। चलो तो इसका मतलब लूज डाइपर नहीं पहनाते। अच्छा अच्छा, और बताओ, keeping baby NPO for the four hour, काय को एनपीओ? तू बहुत बड़ी सर्जरी कराए, एक छोटा सा टुकड़ा काटा है आगे से, एनपीओ रख दे, दूध मांग रहा है दूध पिलाओ, काहे का यानी वॉमिटिंग कर देगा, काहे वॉमिटिंग करेगा? अब एनेस्थीसिया दिया है तूने इसको? नहीं दिया तो नहीं है, तो एनपीओ काहे को रख रहे हो, चलने तो जैसे ही रोए दूध पिलाओ। अच्छा तो ये भी गलत है, मैंने कहा ये भी गलत है। अशोक चौधरी बेटा गुड, बहुत अच्छे, बस आशीर्वाद दे दिया बेटा, मेन भी क्लियर हो जाएगा, पढ़ लो, ठीक है बेटा। चलो अशोक आगे देखें, हम आपके हैं कौन, सही कह रहा है डॉक्टर अनुपम वर्मा तो। <laughs> Changing the dressing frequently, dry and sterile, बिल्कुल सही, ये बात हुई ना, एकदम सही कहा कि आपको इसकी ड्रेसिंग बार बार बदलनी पड़ेगी और इसमें कहीं कोई बात नहीं है। तो जिस जिसने इसका आंसर सी दिया है, मैं बहुत खुशी के साथ बता सकता हूं कि इसका आंसर पूरी तरीके से गलत है। अब क्या आग लग गई, अब कैसे गलत हो गया, अब तो सब सही लग रहा था इसमें। नहीं सब सही है, बस ड्राई नहीं करनी चाहिए थी। ड्राई क्या होती है, ड्राई घाव चिपक जाती है, स्टिक हो जाती है, इसलिए मॉइस्ट ही काम में लेते हैं, इसलिए ड्राई नहीं लेते, ये बात ध्यान में रखिएगा। तो ड्राई, बस एक ड्राई शब्द गलत था, बाकी सब सही है। हाँ मेन का पेपर टफ आएगा हंड्रेड परसेंट। तो बेटा आंसर सी भी गया। तो अब क्या बचा, आंसर जो बचा वो है डी। क्या बचा है, डी। ठीक है, देवेंद्र पनवार नहीं हटाऊं तो क्या करेगा बता, गाली देगा मेरे को, दे दे। समझ आए बच्चे, <laughs> समझ आए बच्चे? तो आंसर अब आपने कहा talking the baby to his, taking talk नहीं, taking the baby to his mother for cuddling, माँ को बोलो बच्चा इसको गले लगाए और दूध पिलाए। कोई बहुत बड़ी सर्जरी नहीं हुई, इत्तू सी सर्जरी है, इत्तू सी तो सर्जरी है, उसमें से इत्तू सा काटा है आगे से, काटा ही कितना है, थोड़ा सा काटा है वो भी आगे से, तो बहुत बड़ी सर्जरी नहीं है, इत्तू सा काटा है बस, इत्तू सो में से इत्तू सा काटा है, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। उसे बोलो, माँ को बोलो कि गले लगाए और बच्चे को सहलाए और कहे कि स्वागत है आपका हमारे कल्चर में।
समझ आ रहा है जो बोल रहा हूं मैं? तो इस बात का ख्याल रखिएगा, उन्हें कह दीजिएगा कि कर्लिंग करिए, उसे शांत करिए, दूध पिलाइए, उसे सपोर्ट दीजिए, सब सही है, बाकी सब सही है। क्या समझ में आया? तो बेटा आंसर जाएगा डी। क्या जाएगा भाया? डी। ओह क्या कह रहा है? <laughs> क्या कह रहा है? ये क्या कैसे क्वेश्चन गया सर? मदर के बेबी चिपकेगा तो इंजरी नहीं होगी क्या सर जी? <laughs> कहाँ से चिपकवा रहा है तू? तू जहां से सोच रहा है ना वहां से नहीं चिपकता है, माँ से चिपक रहा है ये, अपनी बंदी से नहीं चिपक रहा है। माँ से यूं रहते हैं बच्चे, यूं नहीं रहते बच्चे माँ के पास। तो काहे की इंजरी? कौन सा माँ से रगड़ रहा है उसको तो इंजरी हो जाएगी भाई? ऐसे इतना खतरनाक रैशनल लगाने को बोला था मैं तेरे को डॉक्टर साहब। माँ बच्चे को यूं पकड़ती है कि माँ बच्चे को यूं पकड़ती है, काहे की इंजरी वे? तू बड़ी इंजरी ढूंढ रहा है इसकी, इतना ज्यादा डीप सोच गया तू। ना मुन्ना ना, इतना डीप ना सोचना होता। कहां से आते हैं ये लोग? कडलिंग करने का बोला है यार, तुम अलग ही फील ले रहे हो सारे बच्चे। इंजरी हो जाएगी। <laughs> तेरा काम सही है, चलो भगवान भला करे सबका। सर माँ के साथ आपका फोटो अच्छा आया था, thanks बच्चे। माँ अच्छी होती है सबकी, माँ सुंदर ही होती है हमेशा, मेरी हो या आपकी। Thanks, God bless you. प्रभु, प्रभु क्या कह रहा है? प्रभु बाण निकालिए, प्रभु निकालिए बाण। बहुत अच्छे, बढ़िया, जल्दी फटाफट आंसर कर, सारे बच्चे आंसर करो, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा।
Which of the following blood value require further nursing action newborn four year old, four hour old? कौन सा दिक्कत है इसमें? ये कह रहा है किस वाली चीज के लिए एक्शन लेना पड़ेगा, एक्शन लेना पड़ेगा, ऐसी कौन सी चीज है जिसके लिए एक्शन लेना पड़ेगा? तो मैं बता दूं किसके लिए लेना पड़ेगा। अट्ठारह हजार है, ज्यादा है डब्ल्यूबीसी, अठारह हजार ज्यादा होती है, इतनी भी ना होती, मोर देन ट्वेंटी थाउजेंड होता है ना, तब इसको बोलते हैं सेप्सिस। तो अठारह हजार तक तो ठीक ही है, ठीक है, तो ये तो नॉर्मल ही है। सीरम ग्लूकोज तीस, ये हाइपोग्लाइसेमिया है। अच्छा यूं प्लेटलेट, प्लेटलेट डेढ़ लाख से लेके, प्लेटलेट डेढ़ लाख से लेके चार लाख तक नॉर्मल होती है। तो दिल छोटा करने वाली बात नहीं है छोटे, तो एक इंटरनेशनल आदमी से हारा है, तो ये याद रहेगा। हीमोग्लोबिन कोई फर्क नहीं पड़ता, सत्रह पॉइंट दो नॉर्मल होता है, क्योंकि ये उन्नीस से इक्कीस तक नॉर्मल होता है न्यूबॉर्न का। तो बेटा जहाँ दिक्कत है वहाँ देंगे, दिक्कत मुझे ग्लूकोज में लग रही है तो मैं यहाँ को एक्शन लूंगा, बाकी मैं कोई एक्शन नहीं लूंगा। तो मैंने आराम से ऑप्शन काटे, आंसर निकाल दिए, आंसर निकाल के आपके सामने समझ में आ गया। हमने कहा एडल्ट होता तो क्या होती, अरे एडल्ट की डब्ल्यूबीसी काउंट नहीं पता तो जो छह हजार से ग्यारह हजार होती है। क्या है सगुप्ता खान, क्या तू क्या नर्स बनेगी रे सगुप्ता, है बेटा? मिल गया आंसर। चलो ये सब ने कर लिया। अगला question, next question on screen. समय खराब नहीं करेंगे, फटाफट पढ़ते जाइएगा और आंसर बताते जाइएगा, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। एक कहाँ है सात, सत्रह पॉइंट है यार, क्या कर रहा है तू जेतराम? सत्रह पॉइंट दो है। तेरा साथ है तो क्या प्यारा। अच्छी बात है बेटा, सबका प्री क्लियर हो गया, अच्छी बात है, आनंद आशीर्वाद है बेटा, जीते रहो।
Two year old child fall out of bed and has a subdural haematoma. Bed से गिर गया और सबड्यूरल हेमेटोमा हो गया। When his mother leave, इसकी माँ छोड़ के जा रही है, for the first time you will expect the child to, तो आप बच्चे में क्या एक्सपेक्ट करोगे? बताओ क्या एक्सपेक्ट करोगे? हैं, कर लिया एक्सपेक्ट? क्या कह रहा है सर, मैं जो पढ़ा आपसे पढ़ा हूँ, मेरे पिचासी परसेंट स्कोर बन रहे हैं, आपका ओपिनियन। अच्छी बात है बेटा, मेन भी क्लियर हो जाएगा, टेंशन क्यों ले रहा है, पढ़ता रहे तू तो बस। Be comfortable when he is held, be comfortable when he is held. ये कह रहा है कि दो साल का बच्चा है जो गिर गया है, माँ छोड़ गई है, तुम उम्मीद कर रहे हो कि तुम उसे पकड़ोगे तो वो चुप हो जाएगा, तेरे मुंह को मुक्का मारेगा, बोला दूर हट जा, मम्मी को बुला दे अभी तेरे मुंह तोड़ देता मैं, तोड़ ले रही है। बोला माँ तो बाहर गई तेरी, तो तू छोड़ मेरे को नीचे, तू नीचे छोड़ मेरे को, पहले उतार मेरे को नीचे, नहीं मैं पकड़ लेता, पकड़ लिया तूने, बहुत है, माँ को बुला दे, एक तो खोपड़ी में दर्द हो रहा है, नीचे गिर गया हूँ ऊपर से, तू और मेरे को लेके घूम रहा बाहर। समझ में आया? तो तुम सोच रहे हो कि तुम्हारे गोदी में लेने से चुप हो जाएगा, तो बेटा भूल जाना, सुझा देगा मार मार के मुंह पे। क्या इतनी सी बात समझ में आई मेरी? आगे होगी, ठीक है। अब आपने कहा और बताओ, <clears throat> क्राई, रोएगा? काहे काहे नहीं रोएगा, दर्द हो रहा है, माँ छोड़ के चली गई और तू सो-, सोच रहा है कि रोए भी ना, तो बेटा रोएगा तो सही वो, माँ छोड़ गई, ऊपर से गिर गया तो रोएगा ना वो, तो हाँ वो तो ठीक है, रोएगा तो सही है। Not notice that mother has left, बोला ध्यान ही नहीं दिया जब माँ चली गई। नोटिस करता है, ये टॉडलर है, ये बराबर नोटिस करेगा भाई। आपने कहा तो ये आंसर नहीं है। विड्रॉ एंड बिकम लिस्टलेस, बोला ये सबसे अपने को विड्रॉ कर लेगा। समझ आ रहा है बच्चे? याद रखिएगा ये टॉडलर है, ये महाहरामी किस्म का बच्चा होता है। ये जो टॉडलर है ना, ये एग्रेसिव होता है, ये विड्रॉ विड्रॉ के नाटक नहीं होते, इससे मुंह फुला के नहीं बैठता, ये तो सर पटकेगा जब तक माँ नहीं आ जाएगी। ये करता है एग्रेसिव बिहेवियर। क्या करता है? Aggressive behaviour. आप जो कह रहे हो ना विड्रॉ, ये ओल्डर बच्चा करता है, ये ओल्डर चाइल्ड होता है ना, वो करता है।
मैं समझा नहीं, मैं बता देता हूँ। जब बच्चा छोटा होता है और बच्चा चला गया माँ के साथ कहाँ, मॉल में, मम्मी ये चाहिए खिलौना, नहीं अरे वहीं फैल जाएगा, मेरे को तो चाहिए ही खिलौना, और यूं फैल जाएगा, टांग उठा के माँ वहीं से खींच के लाएगी पैर पकड़ के, और मेरे को तो खिलौना आज ही चाहिए। ऐसा करता है छोटा बच्चा, करता है कि नहीं करता है? और अगर ये बच्चा बड़ा होता, मम्मी ये खिलौना दिला दो, नहीं खिलौना नहीं मिलेगा, ठीक है मत दिलाओ, खाना खा ले, नहीं खाना वाना नहीं खा रहा, भूख नहीं है, पानी पी ले, पानी नहीं पीना, आइसक्रीम खिलाऊं, आइसक्रीम आइसक्रीम नहीं खा रहा, नहीं मन नहीं है मेरा, छोड़ो ना आप, चलो कब चलोगे वापस यहाँ से। वो ऐसे करेगा। बड़ा बच्चा करता है विड्रॉ, छोटा तो नखरे करता है, वहीं फैल गया ना बेटा, तो वो तो ये मान लो कि पूरा मॉल तुम्हें छोड़ने घर तक आएगा कि माता जी इसको ले जाओ, उसने पूरे मॉल की ऐसी तैसी कर दी। ऐसा ये टॉडलर तो विड्रॉ है ना बेटा, छोटे लोगों में नहीं बड़े लोगों में होता है। क्या हुआ है, तुम्हारी बंदी पूछती है क्या हुआ है, कुछ नहीं हुआ। क्या हुआ है, अरे बताओ ना क्या हुआ है, कुछ नहीं हुआ। अरे क्या बुरा लग गया भाई, बताओ तो सही, नहीं कुछ नहीं हुआ। ये है विड्रॉ। समझ में आया बच्चे? और छोटा होता है ना वो वहीं लड़ लेता है कि बता क्या समस्या है तेरे को। समझ में आ रही है नहीं समझ में आ रही? बिल्कुल यही कहानी है बेटा जो मैं समझा रहा हूं तुम्हें। अब सर मैं कितने क्वेश्चन क्या कर रहा, कितने क्वेश्चन अटेंड करूं, कहाँ मैं अटेंड कर रहा, आज कौन सा पेपर देने जा रहा तो अटेंड करने, कितने क्वेश्चन से दिल्ली एम्स में सीजीएम्स मिलेगा अभी से। ए भाई पूजा पाल बेटा एग्जाम होने दे, एग्जाम का लेवल पता पड़ने दे, तू तो मुझे कतई अंतर्यामी मान रही है। बेटा मैं टीचर हूँ, बाबा नहीं हूँ। एग्जाम होने के बाद मुझे आइडिया लगता है कि पेपर कैसा आया है। एग्जाम का भी ई भी स्टार्ट नहीं हुआ और तू कह रही कितने क्वेश्चन अटेंड करूं कि दिल्ली एम्स मिल जाए। बेटा ज़्यादा नहीं हो गया, इतनी उम्मीद है। मैं खुद को बहुत दबा हुआ महसूस करूंगा तुम्हारी उम्मीदों के सामने। बेटा इतनी उम्मीद मत रखो, एग्जाम होने दो फिर बताएंगे आपको, ठीक है? समझ आया बेटा? चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने बेटा स्क्रीन पे जरा फटाफट क्वेश्चन करो और आंसर दो जल्दी।
फटाफट क्वेश्चन का आंसर दीजिए बेटा, फटाफट। A doctor has ordered restricted fluid intake of 2-year-old child with the head injury. Normal fluid intake of child of 2 year, दो साल के बच्चे का, दो साल का बच्चा मुझे नहीं पता कितने केजी का होता है, ऐसा करो तीन केजी का बर्थ वेट है, मैंने कहा पाँच गुना हो जाता है कि चार गुना हो जा, चार गुना हो जाता है कितने पे, आंसर है चार गुना हो जाता है बेटा कितने पे, आंसर है दो साल पे। मैंने कहा ठीक है, चार गुना हो जाता है, दो साल पे होता है ना चार गुना, मैंने कहा तो लगभग बारह केजी के आसपास मान लीजिए आप इसको। अब मैंने कहा ये तो हो गया, इसमें क्या करते हैं फिर हम करते हैं बेटा हंड्रेड एम एल पर के जी, हंड्रेड एम एल पर के जी up to ten के जी, हंड्रेड एम एल, हंड्रेड एम एल पर के जी करते हैं up to six to eight K G, नहीं up to, up to ten K G है, ठीक है शायद, आई होप सो। तो टेन के जी करते हैं तो बेटा ये हो गया कितना, ये हो गया लगभग सौ के जी, सौ, हज़ार एम एल तो ये हो गया, ठीक है। इसके बाद बेटा हम क्या करते हैं, इसके बाद हम करते हैं लगभग एक सौ पचास से एक सौ साठ एम एल पर के जी टोटल, इसके बाद वाला। तो ये नहीं नहीं बेटा सौ हंड्रेड नहीं, अस्सी नहीं, हंड्रेड होता है, तो ये जाएगा, अगर मैं दो के जी इसके ऊपर बचे हैं तो लमसम में ऐसा आता है, तो ये बचेगा एक सौ पचास से एक सौ साठ के आसपास, हाँ या ना। और ये दो साल का बच्चा है, नॉर्मल फ्लूइड ऑर्डर इंटेक है दो साल के बच्चे के लिए, तो ये बैठेगा दो के जी और ऊपर है इसके, तो दो के जी में से मल्टीप्लाई कर दो तो लगभग कितना हो गया, ये लगभग हो गया बेटा कितना आंसर है, हम्म, एक सौ पचास के एक सौ दो सौ के बीच में, तो ये आता है तीन सौ से चार सौ के बीच में, तो ये बैठेगा हज़ार और तीन सौ चार सौ यानी तेरह सौ से चौदह सौ के आसपास लमसम में आंसर बैठेगा, ठीक है बेटा, समझ आ रहा है। पर मेरी बात सुनो आप, क्योंकि तेरह सौ से चौदह सौ आ रहा है तो अपर लिमिट को मान के चलना, आप तेरह सौ मत टिक करना, इसका आंसर सोलह सौ टिक करना, क्योंकि अगर बच्चा बीमार है, restricted order, order restrict food intake for the two year, normal food intake क्या है, तो नॉर्मल इसका लगभग चौदह सौ के ऊपर होता है, तो बेटा आंसर इसका सोलह सौ टिक करना आप, आप इसका आंसर तेरह सौ मत टिक करना, सोलह सौ टिक करना, मैं ये कह रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि देखो ये लमसम में जो आज तुम मैं कूद पड़ जाता आंसर पे, इतना जल्दी मत करो जो बोल रहा हूँ मैं, ठीक है बच्चे। तो बेटा आंसर क्या टिक करके आना, आंसर मैं कह रहा हूँ तुम सी टिक करके आना, क्योंकि वो ज़्यादा सही आंसर है। कम नहीं रख सकते हैं, चौदह सौ पंद्रह सौ मान लेते तो सोलह सौ लास्ट होता है, ठीक है बच्चे, ये याद रखिएगा। तो आप सी टिक करके आना, ठीक है। आप इसको छोड़ो, मैं बताता हूँ, इसको हटाओ यहाँ से। हमेशा बच्चे का जो होता है वो ऑल टाइम हंड्रेड एम एल पर के जी नहीं होता, ये बात ध्यान में रखना। हंड्रेड एम एल पर के जी हमेशा नहीं होता। दो साल के बच्चे का, अगर मैं दो साल का बच्चा है तो इसका वेट निकालने का फॉर्मूला था टू इंटू, जैसे two into eight, two into two into eight नहीं क्या था, two into age plus eight, तो चार प्लस आठ बराबर बारह के जी का बच्चा है ये, लगभग बारह के जी। और बारह के जी के बच्चे को लगभग लगभग हम करते हैं सोलह सौ ग्राम, सोलह सौ एम एल। तो आप इसका आंसर सोलह सौ एम एल टिक करना, ठीक है। कैलकुलेशन में नहीं बैठेगा, पर आप इसका टिक करके सोलह सौ आना, क्योंकि तेरह सौ कम पड़ेगा, दो साल के बच्चे के लिए तेरह सौ कम पड़ेगा, ठीक है बच्चे। एक बार मैं इसकी फ्लूइड कैलकुलेशन अगले क्लास में बता दूंगा जब भी आऊंगा नेक्स्ट क्लास में कि फ्लूइड कैलकुलेशन कैसे निकालते हैं। पर याद रखिएगा कि दो साल के बच्चे को तेरह सौ एम एल कम पड़ता है, ठीक है बच्चे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन जल्दी करो बेटा फटाफट। A two-year-old child with scalp laceration and subdural hematoma of the temporal area and result of falling out of bed prevent from the। दो साल का बच्चा है, स्कैल्प लेसरेशन है, सबड्यूरल हेमेटोमा हुआ है टेम्पोरल एरिया में, रिजल्ट फ्रॉम फॉलिंग, बेड से गिर गया था, शुड बी प्रिवेंटेड फ्रॉम, किससे क्या होने से बचाना है।
याद रखिएगा, देखो बच्चा सोएगा, आपको सोने से नहीं रोकना है, बच्चा सोएगा। आप जब बच्चे का आईसीपी बढ़ता है ना बेटा, तो आईसीपी बढ़ता है तो बच्चे को स्लीप आती है, है ना। मेरी बात को बहुत ध्यान सुनना, जब आईसीपी बढ़ेगा तो बच्चा सोएगा, हाँ या ना, क्लियर है। बट एक चीज याद रखना, आप जब उसे सुला रहे हो तो बीच बीच में जगाते रहना, तो सोएगा तो वो है, बट अराउज इन बिटवीन, बीच में उसको उठाते रहना, लंबा मत सोने देना, तो फॉलिंग स्लीप तो होगा, आप उससे रोक नहीं सकते। Rolling from his back to tummy, वो अपनी टमी घूमेगा, एब्डमन पे घूम रहा है, एब्डमन से सुपाइन, सुपाइन से प्रोन घूमेगा। सकिंग द थंब, बच्चा जो थंब सक करता है उससे एंजाइटी कम होती है। एंजाइटी को कम करने के लिए बच्चा थंब सक करता है, तो कुछ नहीं दे रहे तो उसे एंजाइटी तो कम करने दो, तो इसका मतलब थंब सकिंग करने दो, रोने मत देना, क्योंकि रोएगा तो आईसीपी बढ़ेगा और आईसीपी बढ़ेगा तो समस्या पहले से और ज्यादा है, समस्या और बढ़ती जाएगी। ठीक है बच्चे, तो याद रखना रोने से क्या होता है, आईसीपी बढ़ जाता है। ठीक है, चलो इसी के साथ बेटा अब हम विदा लेते हैं, आज की क्लास को यहाँ एंड करते हैं। I hope आपको क्लास समझ में आ गई होगी। मेन को ध्यान में रख के क्लास बनाई गई थी, कोशिश ये थी कि मेन के हिसाब से फोकस करा जाए। जो सिलेक्ट हो गए बच्चे वो अपनी स्पीड पे ध्यान दें, अपनी स्पीड बढ़ाएँ, क्योंकि बच्चे मैं बता दूँ 60 क्वेश्चन आएँगे लॉन्ग, 20 क्वेश्चन आएँगे मीडियम और 20 क्वेश्चन आएँगे शॉर्ट। 100 क्वेश्चन का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होगा कि याद रखिएगा 60 क्वेश्चन लंबे लंबे आएँगे, ये मोटे मोटे क्वेश्चन, और 20 क्वेश्चन आएँगे मीडियम और 20 क्वेश्चन आएँगे बेटा बिल्कुल छोटे छोटे। तो पेपर बैलेंस आएगा, 100 के 100 क्वेश्चन केस सिनेरियो के नहीं आ सकते, ये मैं गारंटी दे रहा हूं विद चैलेंज। 90 मिनट में सॉल्व करवाएगा ना वो तो रोटी खाता है एम्स वाला, इतनी अकल है कि केस सिनेरियो के 100 क्वेश्चन कोई भी इंसान 90 मिनट में सॉल्व नहीं कर सकता। तो ये बात कंफर्म मान लीजिए कि वो 60 ही लंबे क्वेश्चन देगा मैक्सिमम, 20 देगा मीडियम और 20 देगा शॉर्ट। तो तैयारी ऐसे करिए कि स्पीड बढ़ जाए आपकी। ठीक है बच्चे, स्पीड जितनी बढ़ेगी उतना फायदा आपको मिलेगा।
ठीक है बच्चे, आप थ्योरी को रिवाइज जरूर करिए, थ्योरी रिवाइज करके जाइएगा, मैं गारंटी से कह रहा हूं, और एमसीक्यू की प्रैक्टिस करिएगा। आप बिना थ्योरी की खाली एमसीक्यू के भरोसे चले गए ना तो भी गड़बड़ हो जाएगी। थ्योरी फास्ट रिवाइज करो, चाहे कितनी फास्ट करनी पड़े, पर फास्ट रिवाइज करना और एमसीक्यू मैक्सिमम करना। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। क्लास को मैं छोड़ रहा हूं यहीं पे, प्राइवेट में क्लास को करूंगा नहीं, तो प्राइवेट नहीं है। कमेंट बॉक्स में जितने बच्चे क्वालिफाइड हुए हैं, जितने बच्चे क्वालिफाइड हुए हैं वो सारे क्वालिफाइड बच्चे अपनी परसेंटाइल को लिखेंगे, कितनी कितनी परसेंटाइल बनी है, मैं एनालिसिस करूंगा कितने और इंप्रूवमेंट की जरूरत है। तो हर बच्चा अपनी परसेंटाइल लिखेगा। जितने बच्चे ने प्री क्वालिफाइड किया है वो सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में अपने अपने प्री की अपनी जो परसेंटाइल है, चाहे वो क्वालिफाइड है या नहीं है, पर क्वालिफाइड बच्चे जरूर अपनी परसेंटाइल लिखें कि कितना उनको मार्क्स मिला है, कौन सी कैटेगरी है, अपनी कैटेगरी भी लिखें, ये जरूरी है। दो चीज जरूर लिखिएगा, अपनी कैटेगरी और अपना परसेंटाइल, प्लस आज की क्लास आपको कैसी लगी, क्लास कितनी बेनिफिट रही और जीनोमिक का क्या कंट्रीब्यूशन रहा आपके प्री को क्लियर करने में, ये बात भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, जिससे कि हम पढ़ पाएं। और ये कमेंट बॉक्स तब करिएगा जब क्लास खत्म हो जाए। तो बच्चे मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड नाइट, शुभ रात्रि, सब खैर।